Dear students, welcome to you all on this new platform. मेरा नाम है DRASHISHSHRIVASTAVA और ये ORIENTATION SESSION मैं स्पेशली आप उन सभी बच्चों के लिए लेकर आया हूँ जिनको 2020 में मैंने ट्वेल्थ क्लास में बायोलॉजी सब्जेक्ट टीच किया है और आप सभी बच्चों को मैंने इस पूरे लॉकडाउन पीरियड में बहुत ज़्यादा मिस किया। मुझे नहीं पता कि आप लोगों में से कितने लोगों ने एक बार भी ये सोचा होगा कि आशीष सर और दांगी सर जो हैं वो क्या कर रहे होंगे, कहाँ पर हैं, ये तो मुझे नहीं पता। लेकिन मैंने इस पूरे लॉकडाउन पीरियड में आपकी क्लास को, स्पेशली आपकी क्लास को मैंने बहुत ज़्यादा मिस किया है। और जब मैं शायद आपकी आखिरी क्लास ले रहा था आपके एग्ज़ाम, अ, स्टार्ट होने से पहले, बायोडाइवर्सिटी पर हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, बायोडाइवर्सिटी के कुछ आखिरी टॉपिक्स को पढ़ रहे थे, धीरे-धीरे बच्चों के नंबर्स भी कम होते जा रहे थे। तो उस समय ये कभी आपने और मैंने नहीं सोचा होगा कि हम लोग जब नेक्स्ट टाइम मिलेंगे तो इस तरीके से हमें एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक दूसरे से बात करनी होगी या मैं आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर टीच करूँगा। पिछले 2 या 3 महीने से अगर मैं बात करूँ तो कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब रही है। स्टूडेंट्स भले ही इस समय बहुत ज़्यादा खुश चल रहे हैं क्योंकि उनके ऊपर पढ़ाई का प्रेशर जो है वो पेरेंट्स की तरफ से आज भी है, लेकिन अब वो कोचिंग्स और स्कूल की तरफ से प्रेशर नहीं है। तो ये तो खैर मैं आगे डिस्कस करूंगा कि इसके भी बहुत सारे ड्रॉबैक हैं। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि आप सभी जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो एडी बायोलॉजी ग्रुप, एक व्हाट्सएप ग्रुप हम लोगों ने प्रिपेयर किया है, और ताहिर की बहुत इच्छा थी, बहुत समय से ताहिर पीछे पड़ा हुआ था कि हम सभी स्टूडेंट सर पढ़ना चाहते हैं, हम लोगों को नीट एग्ज़ाम के लिए बहुत कुछ अभी पढ़ने की ज़रूरत है और बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, कोई गाइडेंस नहीं है हमारे पास। तो कहीं ना कहीं ऐसी प्रॉब्लम्स और भी बच्चों के साथ थी। महक, तुम्हारा भी मेरे पास कई बार डाउट्स के लिए मैसेज आते थे और मैं कोशिश करता था कि जितने भी तुम्हारे डाउट्स हैं वो सॉल्व हो सकें। उसके अलावा सभी बच्चे, चाहे वो ताहिर हो, महक हो, आकृति सिंह हो, है ना, अनुराग जो कि हमारे ग्रुप में इस समय है, अनुराग अरवार, आयुषी कर्नाटक, है ना, जिन्होंने बहुत लास्ट में अपना नंबर बताया, लेकिन चलो अब भी वो भी इस ग्रुप में है, दीप्ति, गौरव सिंह, किरण राज, निकिता इक्का, निर्मल यादव, प्रीतिका पांडे, रितिका अहरवार, रितिका गौर, सौरभ द्विवेदी, ठीक है ना, सहवाज अजमल खान, साजिया शेख, उसके बाद सौम्या गौर, वंशिका जो कि मेरी फेवरेट स्टूडेंट है, ठीक है ना, वंशिका बड़कुल, एंड विवेक राजपूत। विवेक राजपूत की शक्ल जो है थोड़ी थोड़ी वो हमारे एक गुप्ता जी करके स्टूडेंट हुआ करते थे, उनसे काफ़ी कुछ मिलती है। एंड हमारे सबसे आदरणीय और senior teacher Sunil Dangi sir. तो सबसे पहले तो मैं आप सभी का इस ORIENTATION SESSION में तहे दिल से welcome कर रहा हूँ और बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और हम आज इस ORIENTATION SESSION में जो बेसिकली आपसे डिस्कस करने वाले हैं, जो भी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ, वो एक प्रकार से हम सबका एक पुनर्जन्म है।
क्योंकि ये पुनर्जन्म क्यों है? क्योंकि इस समय जो मार्केट में, कोचिंग्स में और मोस्ट ऑफ द टीचर्स की ज़िंदगी में और सभी STUDENTS की ज़िंदगी में एक जो दौर चल रहा है वो बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी का है, बहुत ज़्यादा असमंजस का दौर है। और अगर हम पढ़ना भी चाहते हैं तो टीचर्स जो हैं वो हम इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि हमें बच्चों से कोई खास फीस मिलने वाली है नहीं। और अगर बच्चे चाह के भी किसी टीचर से ज़्यादा कुछ डाउट्स करते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो अब शायद ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, टीचर्स हमेशा बच्चों के लिए समर्पित होते हैं, लेकिन टीचर्स भी इस लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और कहीं ना कहीं वो भी उप-, अपना मैक्सिमम जो कर सकते थे वो नहीं कर पा रहे हैं, ना STUDENTS के लिए और ना अपने लिए। तो ये ORIENTATION SESSION मैंने क्या बोला, ये हम सब के लिए एक पुनर्जन्म है, क्योंकि यहाँ से अब हम फिर से एक एक सीढ़ी चढ़कर अपनी जो हैबिट्स हैं उनको इम्प्रूव करेंगे। अपने पढ़ने की जो आदत थी, जो मेरा डांटना था, जो आपको डेली कुछ ना कुछ काम देने की आदत थी, आपसे कुछ ना कुछ पूछने की आदत थी, आपको पढ़ाता था तो कभी-कभी क्वेश्चंस भी किया करता था क्लास के अंदर और मोस्ट ऑफ द बच्चे का क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाने की वजह से खड़े भी हुआ करते थे। तो ये सब चीज़ें जो हैं अब वो फिर से स्टार्ट होने वाली हैं। बस अब प्लेटफॉर्म बदल गया, पहले प्लेटफॉर्म हमारा ऑफलाइन क्लास था, अब हमारा प्लेटफॉर्म जो है वो ऑनलाइन क्लास हो जाएगा। तो जितने भी बच्चों के मैंने नाम लिए हैं, इनमें से कोई भी एक ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो अब मेरे राडार में नहीं रहेगा। सब मेरे राडार में है। सबको मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उनको अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, किसी भी टाइप से किसी को कोई डाउट्स आता है, तो हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना रहे हैं जिसमें आपको कोई पैसा नहीं देना है, कोई आपसे फीस नहीं ली जाएगी। बस आपको केवल अपने साथ ईमानदारी दिखाना है, आपको अपने आप को धोखा नहीं देना है, आपको ईमानदारी से हार्ड वर्किंग करना है और हमें कोशिश करना है कि जो नीट 2020 का हमारा एग्ज़ाम है, जो लगातार लुढ़कता लुढ़कता सितंबर तक पहुंच गया है और अभी भी अनसर्टेनिटी ये है कि वो सितंबर में होगा भी या कहीं ऐसा ना कहना पड़े कि 2020 नीट जो है वो जनवरी 2021 में होगा। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक कह सकते हैं, अ, क्या एक इवेंट बन जाएगा कि नीट 2020 कब होने वाला है, जनवरी 2021 में। तो I hope कि ऐसा नहीं हो, ये मेरे हाथ में नहीं है, क्योंकि जो इस समय कंडीशंस चल रही हैं और आपकी जो सिक्योरिटी सुरक्षा को देखते हुए गवर्नमेंट डिसीजन ले रही है, एचआरडी मिनिस्टर जो डिसीजन ले रहे हैं, मेरे ख्याल से वो सही है, क्योंकि हम अगर रहे तो डॉक्टर बन पाएंगे, हम रहेंगे ही नहीं इस दुनिया में तो हम डॉक्टर कैसे बन पाएंगे। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा इस ORIENTATION SESSION में। और मैंने क्या बोला, इस ORIENTATION SESSION का हमारा मेन मोटिव क्या है कि आज से ही, कल से नहीं, आज से ही हम अपने पढ़ने के तरीके को एक बार फिर से, जो हमारा पुराना तरीका था, जिस तरीके से हम डेली 4 5 6 7 घंटे कम से कम स्टडी किया करते थे, सेल्फ स्टडी किया करते थे, तब जब हम स्कूल भी जाते थे, तब जब हम कोचिंग्स भी जाया करते थे, तब हम जब अपने दोस्तों के साथ मिला भी करते थे, जब हम कभी-कभी, अ, पीछे की चौपाटी में पानी पूरी खाया करते थे, चाउमीन खाया करते थे, या वो मशीन जिसमें लेज बिस्किट और क्या बोलते हैं उसमें चिप्स वगैरह निकलते थे, उसमें दस रुपए के नोट डाल डाल के वो सब टाइम स्पेंड भी किया करते थे। उसके बाद भी आप छः घंटे अपने घर पर सेल्फ स्टडी करने की कोशिश करते थे और ऑलमोस्ट ज़्यादातर STUDENTS की मैं बात करूँ तो वो ऐसा कर रहे थे, वो सिंसियर थे, ठीक है ना। तो निर्मल, प्रीतिका, मैं जो बातें बोल रहा हूँ आपको वो समझ में आ रही होंगी, ठीक है ना। ये एक LIVE ORIENTATION SESSION है, इसको मैं स्टार्ट करने वाला हूं और उससे पहले आपको मैं एक बार फिर से ये कहना चाहूँगा कि इस ओरिएंटेशन सेशन को देखने के बाद जैसे ये ख़त्म होता है, आपको अब रियलिटी में, आपको अब वास्तविकता में अपने लक्ष्य की ओर जो आपका है 2020 नीट, उसकी ओर आपको अग्रसर होना है और आपको पूरी कोशिश करना है कि अब आपको एक मिनट भी अपनी ज़िंदगी का बर्बाद नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपके साथ वो सभी टीचर्स कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली आज भी जुड़े हुए हैं जो आपकी मदद करेंगे। और बायोलॉजी में तो आपने जो एक नया प्लेटफॉर्म बना लिया है, एक व्हाट्सएप ग्रुप हमने प्रिपेयर किया है जिसमें आप इस तरीके से अब बहुत सारे नए नए चीज़ें देखा करेंगे, आपके डाउट्स का सॉल्यूशंस भी हम दिया करेंगे, आपके जो भी कह सकते हैं लाइफ के डाउट्स हैं, ना केवल बायोलॉजी के डाउट्स बल्कि आपको अपने करियर से रिलेटेड, आपको किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम से अगर कोई दिक्कत हो रही है, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो रही है पढ़ने में, आपको अपना टाइमिंग मेंटेन करने में, आपको टाइम टेबल बनाने में, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आपको कोई चैप्टर है जिसमें बहुत डिफ़िकल्टीज लग रही हैं तो आपको लग रहा है कि उसमें क्या सेलेक्टिवली पढ़ लिया जाए, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो आप मन ही मन डिसाइड कर लेते हैं। कई बार आपके फैसले, आपके डिसीजंस गलत हो जाते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर अब कम से कम, क्योंकि मैं स्टार्ट करता हूँ जो चीज़ तो मैं पूरी तरह से ख़त्म करता हूँ और अपने प्रॉमिसेस जो हैं वो हमेशा मैं पूरे करता हूँ, चाहे उसके लिए एक लंबा समय भले ही निकल जाए, लेकिन एट लास्ट जो मैं बोल दूंगा वो मैं करूंगा, ये मेरी हमेशा कोशिश होती है। अच्छा, मैं कोई सलमान खान तो हूँ नहीं कि कमिटमेंट कर दिया तो फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, लेकिन हाँ इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर मैंने आपसे कोई प्रॉमिस कर दिया है तो उसको पूरा करने के लिए मैं पूरी कोशिश करूँगा, करता आया हूँ। और देखिए आज भी ये जो प्लेटफॉर्म मैंने स्टार्ट किया है ये केवल उस प्रॉमिस को पूरा करने के लिए और आगे कुछ नए प्रॉमिसेस आपसे कर सकूँ जो आपके फ्यूचर के लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो, बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो, इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब चीज़ें मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं, आप बिल्कुल रिलैक्स होके देखते जाइए, सुनते जाइए। आपको इस ओरिएंटेशन सेशन में मैं ऐसी बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स डिस्कस करूँगा जो आपके अभी जो करंट सिचुएशंस हैं उनमें भी आपके लिए काफ़ी बड़े चैलेंजेस हैं और आज के इस ORIENTATION SESSION के बाद ज़रूर आपके अंदर एक एनर्जी आएगी, एक फिर से इच्छा आपके अंदर पैदा होगी कि यार हाँ यार, कॉपी पेन लेकर, कुछ कलर्ड वलर्ड पेन लेकर कुछ नई चीज़ें हमें सीखना चाहिए, कुछ नोट्स बना लेना चाहिए, कुछ चीज़ें याद रख लेना चाहिए, कुछ प्रैक्टिस करना चाहिए। और डेफिनेटली हम जो भी ये करने वाले हैं उससे आपका 2020 नीट में जो भी रिजल्ट आने वाला था अब उसमें कुछ ना कुछ एक इजाफा ज़रूर होगा, कुछ ना कुछ प्रोग्रेस ज़रूर होगी, ये मुझे मालूम है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं the impact of COVID nineteen lockdown on NEET aspirants. ये है, देखो वैसे तो हम सब दिन भर इसी काम में लगे हुए हैं, लेकिन हमने कभी अभी तक ये कंपैरिजन नहीं किया कि लॉकडाउन से घर में पैसे आने तो कम हो गए, लॉकडाउन से घर के अगर कोई बिजनेस थे तो वो भी ख़राब हो रहे हैं, लॉकडाउन से नौकरी भी चली गई है, हम FACULTIES की भी जो इनकम है वो बहुत कम होती जा रही है, मोस्ट ऑफ द स्कूल्स जो हैं वो बंद पड़े हुए हैं पूरी तरह से, वो ऑनलाइन भी बच्चों को टीच करने में कैपेबल नहीं है। ये सब हम जानते हैं, लेकिन हमें इनसे ज़्यादा कोई अभी मतलब नहीं है क्योंकि हम एक स्टूडेंट समुदाय को बिलोंग करते हैं, तो हमारा जो स्वार्थ है वो हमारा नीट एग्ज़ाम होना चाहिए। और हमें कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन से नीट के एग्ज़ाम को देने वाले जो बच्चे हैं, नीट एस्पिरेंट्स हैं, उनको क्या प्रभाव पड़े हैं, उनकी ज़िंदगी को किस तरीके से इस कोविड नाइन्टीन ने, नोवल कोरोना वायरस ने अफेक्टेड किया है, एक छोटा सा डिस्कशन मैं इस पे करता हूं ताकि, ताकि आपको ये समझ में आना स्टार्ट हो जाए कि करंट सिचुएशन आपकी इस समय क्या है, आपके सामने कितने बड़े-बड़े चैलेंजेस हैं आप सोच नहीं सकते हैं। आपको लग रहा होगा बहुत मज़ा आ रहा है, घर में दिन भर डले रहते हैं, टीवी देखते रहते हैं, मोबाइल चलाते रहते हैं, है ना, और टिकटॉक ये सब चाइनीज़ वाइनीज़ ऐप, है ना। तो ऐसा नहीं है। आपकी ज़िंदगी को इस कोविड नाइन्टीन ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किस तरीके से किया है, इस पे मैं डिस्कस करूंगा। तो मैं आपको बता देता हूं कि ऐसे सभी STUDENTS जिन्होंने ट्वेल्थ एग्ज़ाम में 2020 में अपेयर किया था, यानी कि जो करंटली रिसेंटली जिनके रिजल्ट्स भी आ चुके हैं, जिन्होंने इस साल बारहवीं की परीक्षा दी हुई है, उनकी लाइफ में अगर हम झांक कर देखें तो सबसे ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। आपको याद होगा जब मैं आपको क्लासरूम में पढ़ाया करता था तो हमेशा एक बात बोला करता था कि आप लोग को जितनी मस्ती करना है ना, आप ट्वेल्थ क्लास में रहते हुए कर ही लीजिए, क्योंकि जैसे ही आपका ट्वेल्थ का एग्ज़ाम ख़त्म होगा आपको सबसे ज़्यादा अनसर्टेन कंडीशन का सामना करना होगा। और वो अनसर्टेन कंडीशन ये होगी कि अब ट्वेल्थ के बाद हम क्या करें। अभी तक तो हमें पता था, पहली के बाद दूसरी करें, दूसरी क्लास कंप्लीट की तो थर्ड क्लास में एडमिशन हो जाएगा, टेंथ कंप्लीट करा तो इलेवेंथ में एडमिशन हो जाएगा, इलेवेंथ कंप्लीट किया तो ट्वेल्थ में एडमिशन हो जाएगा। लेकिन ट्वेल्थ एक ऐसा टर्निंग पॉइंट होता है, एक ऐसा मोड़ होता है जहाँ पर आने के बाद आपको वैसे भी सब कुछ अनसर्टेन समझ में आने लगता है। और फिर उसके ऊपर अगर कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन पिछले तीन महीने से जो देख रहे हैं आप चल रहा हो, ना तो वो एग्ज़ाम हो पा रहे हो जिनको आप देना चाहते थे, जिनको देकर आप अपनी करंट पोजीशन जानना चाहते थे कि मैं नीट के लायक हूँ भी या नहीं हूँ, इस एग्ज़ाम में मैं कितना हाई स्कोर कर सकता हूँ, ये सब आप जानना चाहते थे नीट 2020 को देकर, और आप डिसाइड करना चाहते थे कि जब मैं नीट 2020 दे दूंगा तो मैं अपना रिजल्ट देखूंगा, स्कोर देखूंगा, पेरेंट्स का अपनी तरफ रुख देखूंगा कि वो गुस्से में हैं या खुश हो रहे हैं, या हम अगर 400 450 स्कोर कर लेते हैं तो हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस अपेयर होगा कि यार नीट 2020 तो ठीक है, हमारा अच्छा नहीं गया पर हमने अच्छा स्कोर किया, और अगर हम एक साल मेहनत करते हैं ड्रॉप लेकर तो 2021 का नीट जो है वो डेफिनेटली अंडर 100 रैंक हम निकाल पाएंगे। ऐसा होता है, ये रियलिटी पर मैं डिस्कशन कर रहा हूँ। तो अनसर्टेनिटी वैसे भी ट्वेल्थ क्लास के बाद बच्चों के अंदर होती है, पर यह अनसर्टेनिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, उसका कारण क्या है? क्योंकि आपने जैसे ही ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम दिए या आपको जनरल प्रमोशन कुछ सब्जेक्ट्स को लेकर मिल गया, जो भी कंडीशन रही हो, उसके बाद आप मई 2020 में अगर नीट का एग्ज़ाम दे देते, अगर ये नीट का एग्ज़ाम हो जाता जो नहीं हुआ है अभी तक, तो शायद आप आज की डेट तक यानी कि एटलीस्ट जून 2020 तक ये डिसाइड कर चुके होते कि मुझे आगे क्या करना है। तो देखो अनसर्टेनिटी तो अभी भी है, अगर सब कुछ सही चल रहा होता तो भी आप अनसर्टेन होते। आप नीट का एग्जाम मई के महीने में दे देते, जून में 2020 तक आपको रिजल्ट आ जाता और उसके बाद आपको एकदम क्लियर मालूम चल जाता कि आपका सिलेक्शन हुआ नहीं हुआ। लेकिन फिर भी आपको ये तो अभी मालूम चल गया होता इस जगह जहां आप बैठे हैं आज की डेट पर, जिस डेट पर आप बैठे हैं, आपको ये आइडिया हो गया होता कि हमें आगे क्या करना है। लेकिन आज ना तो नीट का एग्जाम अभी तक हो पाया और ना सितंबर तक एटलीस्ट हो पाना है। तो अनसर्टेनिटी जो है, जो आपकी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा होती है ट्वेल्थ क्लास के बाद बच्चों की, स्पेशली जब मेडिकल फील्ड से बच्चे होते हैं, क्योंकि मेडिकल फील्ड ऐसी है जिसमें या तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको एमबीबीएस करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, या फिर आप फिर से एक ड्रॉप ले लोगे। इंजीनियरिंग की तरह नहीं होता है कि आप आईआईटी मेंस का एग्जाम दे रहे हो, आप क्वालिफाइड कर गए, चलो आपको आईआईटी नहीं मिलेगी, आप एडवांस नहीं निकाल पाएंगे, तो भी आपको कोई ना कोई स्टेट लेवल कॉलेज मिल जाएगा, कोई प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, हज़ारों प्राइवेट कॉलेज हैं, आप एटलीस्ट बीई करके इंजीनियर तो बन ही जाओगे। वहाँ बच्चों को कम से कम ये पता होता है अपनी एबिलिटी और अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंगली कि वो कुछ ना कुछ तो इंजीनियरिंग में कोई ना कोई कॉलेज तो ज़रूर ले लेंगे काउंसलिंग में। मेडिकल में ऐसा नहीं होता है, मेडिकल में एकदम फैक्ट वाली चीज़ें होती हैं, या तो सिलेक्शन होगा और अगर सिलेक्शन नहीं होता है तो अगला हमारा स्टेप क्या होता है? या तो आप यू टर्न ले लीजिए, वापस जाइए बीएससी, बीकॉम, बीए ऐसे कोर्सेज में एडमिशन ले लीजिए, या फिर आप फिर से एक साल मेहनत करिए। मतलब यहाँ पर आर पार वाली लड़ाई होती है। तो अनसर्टेनिटी हमेशा होती है उन बच्चों के दिमाग में जो बारहवीं क्लास पास करते हैं, लेकिन अनसर्टेनिटी इस समय और ज़्यादा बढ़ चुकी है कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन की वजह से। और मैंने एक पर्सनल जो सर्वे किया है, ये कोई डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट्स नहीं बता रहा हूँ मैं आपको, और ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है जो मैंने ड्रॉपर्स और फ्रेशर्स बच्चों से बातचीत करके, एक सर्वे करके एक रिपोर्ट प्रिपेयर की है। मैंने जो जाना है अपने मन में, जब मैं कुछ ड्रॉपर्स बच्चों से, मैं डेली कम से कम 10 से 12 बच्चों से बात करता हूँ और मेरे पास फ़ोन आते हैं बच्चों के, आप लोगों को छोड़कर सबके मेरे पास फ़ोन आते हैं, सब मुझे मैसेज करते हैं, बस आप लोगों को छोड़कर बता रहा हूँ बार बार। और मैं आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि मुझे सबसे ज़्यादा चिंता और डर आपके साथ ही लग रहा है, ठीक है ना। बाकी बच्चे बहुत ही ज़्यादा सेल्फ मोटिवेटेड हैं और वो हमेशा मुझे कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, व्हाट्सअप पे डाउट्स पूछते हैं। मुझे लगता रहता है कि चलो वो सिस्टम में चल रहे हैं, वो डाउट्स पूछ रहे हैं, डैट मीन्स कि मुझे ये विश्वास हो जाता है कि एटलीस्ट वो अभी भी सही ट्रैक पर चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम उनकी लाइफ में नहीं है, मतलब वो अभी भी नीट को ही टारगेट करके अपनी रेगुलर आठ दस घंटे की रेगुलर स्टडी कर रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा चिंता मुझे आपकी क्लास की होती है ना, आकृति, महक, अनुराग, आयुषी, दीप्ति, गौरव, है ना, सबसे ज़्यादा चिंता इसी बात की है कि आपने बारहवीं क्लास को पास किया है और इस समय लॉकडाउन ड्यूरेशन में सबसे ज़्यादा जो अनसर्टेनिटी की कंडीशन है वो आप लोगों के साथ ही है। तो अगर मैं ड्रॉपर्स को फ्रेशर्स से कंपेयर करूं, और ये कंपैरिजन मैं किस सिचुएशन में कर रहा हूं, जो इस समय कोविड नाइन्टीन की कंडीशन चल रही है, तो इस कंपैरिजन में मैंने ये पाया है कि ड्रॉपर्स बच्चे जो हैं वो जैसे जैसे नीट का एग्जाम की डेट आगे बढ़ती जा रही है, उनकी खुशी का अंदाज़ा भी बढ़ता जा रहा है। मतलब आप इस इमेज को देख के अंदाज़ा लगा सकते हो, ये ड्रॉपर की कंडीशन है, ये वाली। बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं, बहुत मज़ा आ जाता है। मतलब मैसेज आते हैं ग्रुप में कि अरे नीट का एग्ज़ाम आगे बढ़ गया, बधाई हो, कॉन्ग्रेचुलेसन। तो मैं सोचता हूँ भाई ऐसा हो गया तो अच्छा हो गया क्या, पता नहीं। फिर मैंने जब उनसे बात की, और सच में ये बात सच है कि ड्रॉपर्स बच्चों ने अपने आप को नीट एग्ज़ाम देने के लिए मई 2020 में पूरी तरह से प्रिपेयर कर लिया था। यानी उनके दिमाग में ये पहले से मामला था कि नीट मई में होना है, मतलब मार्च के महीने तक उनको बहुत अच्छे से पता था, था कि नीट जो है वो मई के महीने में होना है। 3 मई को यानी 3 मई 2020 को नीट का एग्ज़ाम होना है, जो आज तक आगे नहीं बढ़ा, अब कैसे बढ़ेगा। उन्होंने अपनी प्रिपरेशन ऑलमोस्ट यानी 99% तक प्रिपरेशन जो थी वो ड्रॉपर्स बच्चों ने अपनी मार्च में कंप्लीट कर ली थी।
अब वो केवल अप्रैल में रिवीजन करने के लिए फ्री बैठे थे कि जितने बार हो सकेगा मैं फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी में जोलॉजी, बॉटनी का रिवीजन करूंगा। जब लॉकडाउन की वजह से डेट नीट की आगे बढ़ती गई बढ़ती गई, तो इन बच्चों के खुश होने के पीछे लॉजिक है, क्योंकि ये बच्चे अपने आप को मार्च में ही नीट के लिए प्रिपेयर कर चुके थे और जैसे जैसे इनको ज़्यादा समय मिलता जा रहा है, ये इसके पीछे दो चीज़ें सोच रहे हैं। एक तो उनका रिवीजन उतना ज़्यादा अच्छा हो रहा है, कई बार और रिवीजन करने का मौका मिल रहा है, हालांकि उनके साथ भी कंडीशन क्रिटिकल है कि उनको अपना माइंड बैलेंस करके चलना होता है, फ्रस्ट्रेशन से दूर होना होता है, लेकिन ड्रॉपर बच्चे कैपेबल हो जाते हैं, उनको इतना सीखने मिल जाता है। और दूसरा उनको फ़ायदा ये हो रहा है, जो बहुत बड़ा फ़ायदा है, कि कहीं ना कहीं कई नीट में ड्रॉपर्स स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो एग्ज़ाम में चार सौ अंठानवे नंबर लाए या हो सकता है पाँच सौ बारह नंबर लाए, और ऐसी क्रिटिकल कंडीशंस में आप देखते हैं बच्चों का दस पंद्रह नंबर से सिलेक्शन होने से रुक जाता है। तो उन बच्चों के लिए ये लॉकडाउन की वजह से जो ड्यूरेशन बढ़ रहा है, जो उनको एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, वो इसलिए उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि अगर वो नीट मई 2020 में दे देते और चार सौ अंठानवे या पाँच सौ बारह नंबर ही ला पाते तो उनको एक साल पूरा फिर से ड्रॉप लेना पड़ता, एक साल पूरा वेट करना पड़ता। लेकिन अब वो अपनी सिचुएशन जानते हैं और वो अपने आप को बूस्ट करने में लगे हैं कि अगर वो चार सौ अंठानवे पर जाते तो अब ऐसा नहीं होगा। उनने अपने आप को पाँच सौ अस्सी तक प्रिपेयर कर लिया है और अब वो इंश्योर हो चुके हैं कि जो एक्स्ट्रा टाइम हमें लॉकडाउन की वजह से मिल रहा है वो डेफिनेटली हमारी ज़िंदगी के लिए एक साल बचाने वाला है। तो ड्रॉपर्स के लिए तो क्या फ़ायदा हो गया, एक प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो रही है, जिस बच्चे को हंड्रेड रैंक लाना थी अब वो ट्वेंटी नंबर की रैंक लाएगा, जिसका सिलेक्शन पंद्रह नंबर से रुकना था वो कहीं ना कहीं अपने नॉलेज को बूस्ट करेगा और वो अच्छे मेडिकल कॉलेज तक पहुंच पाएगा। तो उनका तो एक साल बच गया, क्योंकि अगर वो सिलेक्ट किसी भी वजह से, कुछ नंबरों की वजह से नहीं हो पाते तो ना तो वो यू टर्न ले पाते कि भाई चलो वापस चलते हैं, अब हम नीट नहीं करेंगे, अब हम बीएससी करेंगे, और ना वो ये सोच पाते कि हम ड्रॉप ना लें, उन्हें अल्टीमेटली एक ड्रॉप और लेना पड़ता। तो इनके लिए क्या हुआ, ये लॉकडाउन काफ़ी बेनिफिशियल रहा। और इसी पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है कि जितने ड्रॉपर स्टूडेंट्स हैं वो इस तरीके से ताली बजा रहे हैं, भाई बड़ा मजा आ गया, ठीक है ना। अब मैं फ्रेशर्स की बात करूं, फ्रेशर्स मतलब समझ रहे हैं, फ्रेशर का मतलब बता देता हूं, ताहिर है, फ्रेशर का मतलब आकृति है, महक है, अनुराग है, आयुषी है, दीप्ति है, गौरव है, किरण है, निकिता है, निर्मल है, प्रीतिका है, रितिका अहरवार है, रितिका गौर हैं, सौरभ द्विवेदी हैं, सहवाज हैं, साजिया शेख हैं, सौम्या गौर हैं, वंशिका है, वंशिका है और विवेक राजपूत है। ये हम नाम लेके पर्टिकुलर हर बच्चे को पर्सनल अटेंशन देके बात कर रहा हूँ। ये सब आप लोग वो बच्चे हो जो इस कैटेगरीज में आते हो, यानी फ्रेशर्स। और अपनी कंडीशन क्या है वो आपको इस फोटो के माध्यम से मैं दिखाने की कोशिश कर ही रहा हूं कि आंसू इतने ज़्यादा बह रहे हैं, आपको भले ही ना दिख रहे हों, आपको भले ही एहसास ना हो रहा हो कि आपके साथ बहुत गलत हो रहा है, लेकिन बिलीव कीजिए मुझे पता है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है ये, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं कि सबसे ज़्यादा बुरा इस लॉकडाउन में आपके साथ हो रहा है।
क्योंकि इलेवेंथ का बच्चा इस समय अगर लॉकडाउन पीरियड में घर में बैठकर बारहवीं की थोड़ी बहुत पढ़ाई भी कर रहा है तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बोर्ड एग्जाम में नब्बे की जगह अस्सी परसेंट लाएगा अगले साल वो। बच्चा टेंथ में है तो भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इलेवेंथ बोर्ड एग्जाम नहीं होता, वहाँ भी उसके दस से पंद्रह परसेंट का अगर डिफरेंस आ भी जाएगा, एटलीस्ट वो अच्छे नंबरों से पास तो हो ही जाएगा और आगे मेहनत करने का उसको मौका मिलेगा। लेकिन आप इसी समय उस टर्निंग पॉइंट पर थे जब आपको अपना करियर डिसाइड करना था, जब आपको ये डिसाइड करना था कि नीट में मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा तो मुझे ड्रॉप लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्या मैं कैपेबल हूं नीट एग्जाम निकालने के लिए। आपका जो एकदम फ्रेश नॉलेज था ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ते पढ़ते जो आपने ऑब्टेन किया था, मतलब मार्च अप्रैल तक आपने जो नॉलेज अपना इकट्ठा किया था एकदम फ्रेशली कोचिंग्स में पढ़ के, टीचर्स से पढ़ के, वो भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है क्योंकि आप सेल्फ स्टडी उतनी नहीं कर रहे हैं जितनी आपके लिए रिक्वायर्ड है, क्योंकि आपके दिमाग में एक चीज़ एकदम बैठ चुकी है कि लॉकडाउन खत्म होगा उसके बाद ही तो सब कुछ स्टार्ट होगा, तो लॉकडाउन तो खत्म होगा, ये बीमारी भी सही होगी, मैं आपको इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ। उसका रीज़न बताता हूँ। हम लोग बायोलॉजी फील्ड से बिलोंग करते हैं और मैंने आपको कितनी सारी डिसीज़ पढ़ाई हैं, मिजल्स हो, मम्स हो, रुबेला हो, है ना। और जब ये डिसीज़ स्मॉल पॉक्स हो, जब ये डिसीज़ भी इस दुनिया में पहली बार आई थी ना, तो ने भी इसी तरीके से एंडेमिक कंडीशन क्रिएट की थी, हज़ारों लोगों की जान ली थी। और उसके बाद जब उस युग में जबकि टेक्निकली इतना एक्सपर्ट हमारा देश नहीं था, तब जबकि साइंटिफिक अप्रोच इतनी अच्छी नहीं थी, तब हम उन बीमारियों से बाहर निकल गए। तो आज इस बीमारी से भी हम एक दिन बाहर निकलेंगे, लेकिन जब आप बाहर निकलेंगे वो दिन आपके लिए इतना ज़्यादा टेंशन देने वाला होगा कि एक तरफ आपको लगेगा सब कुछ खुल चुका है, सब कुछ स्टार्ट हो चुका है, और आप अपने आप को जब फील करेंगे कि आपको जो आता था ट्वेल्थ क्लास तक वो भी आप भूल चुके हैं। और नीट 2020 में आप जब 100 नंबर लाएंगे या 70 नंबर लाएंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस था वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा और ये डिसाइड करना आपके लिए अब बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, मैं ड्रॉप लूँ या नहीं लूँ। चलिए, आपने फैसला कर लिया, मान लीजिए मैं कंसीडर करता हूँ कि सितंबर में, सितंबर 2020 में मान लीजिए नीट का एग्जाम हो गया, सब कुछ सही हो गया, ठीक है ना, सब कुछ बेहतरीन हो गया है, वायरस खत्म हो गया है। अब आपका रिजल्ट आया नवंबर 2020 में, और नवंबर 2020 में जब आपका रिजल्ट आया और आपको पता चला कि आपने पढ़ाई तो की नहीं है, आपके नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं आए, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन आपको पता है कि आपको ड्रॉप लेना है, आपको पढ़ाई करना है, आपको एमबीबीएस ही करना है, अगर आपने डिसाइड कर लिया है तो मैं आपको बता देता हूँ 2021 का जो नीट होगा वो ऐसा नहीं है कि वो भी अब सितंबर में ही होगा, साइकिल नहीं बिगड़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा मई की जगह जो है वो एनटीए जून में कंडक्ट कराएगी।
तो अब आप ऐसे कंपैरिजन करो कि ड्रॉपर्स के बच्चों के लिए खुशी मनाने का एक बार फिर भी मौका है, क्योंकि उनको अपने नॉलेज को, रिवीजन को बूस्ट करने का मौका मिला है, कुछ और महीने मिले हैं एक्स्ट्रा, जिससे वो अपने नंबर को एनहेंस कर सकते हैं, अपने सिलेक्शन को कंफर्म कर सकते हैं, अपनी सीट जो है वो एमबीबीएस के लिए पक्की कर सकते हैं। लेकिन फ्रेशर्स आप लोगों के लिए एक बहुत ही ये क्रिटिकल टाइम चल रहा है, क्योंकि इस टाइम में आपके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अगर आप पढ़ाई बिल्कुल भी अच्छे से नहीं कर रहे हैं तो जो नॉलेज आपका ऑलरेडी आपने गेन किया है कोचिंग्स करके, हज़ारों रुपये बर्बाद करके कोचिंग्स में, वो भी धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है। और जब एग्जाम आपका सितंबर में मान लीजिए होता है और नवंबर में उसका रिजल्ट आता है, ठीक है ना, या नवंबर तक काउंसलिंग का मौका आता है, रिजल्ट आता है, आपको पता चलता है आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, और अब आप चाह के भी अगर ड्रॉप लेते हैं तो आपके पास जो प्रिपरेशन करने का टाइम होगा वो कितने महीने का होगा आप जानते हैं? दिसंबर एक, जनवरी दो, फरवरी तीन, मार्च चार, अप्रैल, मार्च के बाद अप्रैल पाँच, मई छः, जून सात, यानी कि टिपिकली जो बच्चों को नीट की प्रिपरेशन करने के लिए 10 से 11 महीने का टाइम आज तक मिला करता था रिजल्ट आने के बाद से लेकर अगला एग्जाम होने तक, अब आपके लिए वो टाइम कितना मिलेगा? केवल सेवन मंथ। एक हम तो पहले से ही कंडीशन खराब करके बैठे हैं, पहले से हमारा बेसिक बहुत खराब हो गया है, लॉकडाउन को ये मान लिया कि इसमें सब कुछ हमें छोड़ देना चाहिए, जब सही होगा तभी हम स्टार्ट करेंगे, और जब सब सही हो गया तो अब आपके पास प्रिपरेशन करने का, यानी कि अगर आप ड्रॉप ले भी लेते हैं किसी भी क्रिटिकल कंडीशंस में, तो भी आपके पास तैयारी करने के लिए सात महीने होंगे। और दुनिया में, भारत में नहीं दुनिया में ऐसा कोई भी FACULTY नहीं है जो सात महीने में प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिस कराते हुए, सही तरीके से पढ़ाते हुए, डिटेल्स में पढ़ाते हुए आपको फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, जूलॉजी का, बॉटनी का सिलेबस कंप्लीट करा दे। ये मेरा चैलेंज है। क्रैश कोर्स होते हैं, मैं भी क्रैश कोर्स दो महीने से पढ़ा रहा हूँ, एक एक महीने में पूरी बायोलॉजी पढ़ा देता हूँ, पर वो क्रैश कोर्स सिलेक्शंस नहीं दे सकते बच्चे को, वो केवल बच्चे के नॉलेज को एक तरीके से देखा जाए तो बूस्ट करने के लिए होते हैं। अगर वो पहले से सब कुछ जानता है तो वो अपने डाउट सॉल्व कर लेता है क्रैश कोर्स में, वो अपने एक टाइप से रिवीजन कर लेता है। लेकिन जो आपको मैं जानता हूं, जितना पर्सनली मैं आपको जानता हूं, बिलीव करिए आपके पेरेंट्स ही इतना आपको जानते हैं जितना मैं आपको जानता हूं, उससे कम नहीं जानता हूं। मैंने पढ़ाया है आप सभी को बैठा के, डेली आपकी दो दो घंटे क्लास ली है। तो ये मैं बिल्कुल कह सकता हूं चैलेंज के साथ कि सात महीने में ना तो कोई टीचर आपको पूरा सिलेबस करवा पाएगा और ना आप अगले सात महीने में अगर आप ड्रॉप लेते हैं तो कवर कर पाएंगे, और आप और ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन में चले जाएंगे तब जब आप एक ड्रॉप लेने के बाद भी सिलेक्ट नहीं हो पाएंगे। तो I hope कि जो ओपिनियन मैंने आपको दिया, जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ आपको बताई हैं, ये एक निचोड़ है जो आपको बहुत तरीके से व्हाट्सएप पर लोग बताते होंगे, लेकिन आपकी करंट सिचुएशन को देखकर, मतलब मैं आपके लिए ये बात कर रहा हूँ, मतलब मैं ये बात जो है वो पर्टिकुलरली इस दुनिया को बताने के लिए नहीं कर रहा हूँ। ये जो प्लेटफॉर्म मैंने बनाया है यूट्यूब वाला, जिस पर ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये पहली बार अपनी लाइफ में मैं पढ़ा रहा हूँ। मतलब कभी मैंने किसी भी तरीके से यूट्यूब चैनल पर बच्चों को पढ़ाने का आज तक प्रयास नहीं किया। उसका रीज़न है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि पहली चीज़ तो कि बच्चे जितना ज़्यादा अच्छे से सामने बैठ के पढ़ सकते हैं टीचर के, उतना वो अपने लैपटॉप या कंप्यूटर पर टीचर्स को देखकर उनसे नहीं सीख सकते। लेकिन क्योंकि कंडीशंस ऐसी चल रही हैं इसलिए इस तरीके से मुझे आपसे बात करना पड़ रही है। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि मैंने यूट्यूब कभी इसलिए भी ज्वाइन नहीं किया, आज पता है आपको, आज मैंने सुबह ही इस चैनल को प्रिपेयर किया है, मेरे सब्सक्राइबर भी तीन है केवल, ठीक है ना, जो मेरे दांगी जी हम दो तीन लोग हैं, उन लोगों ने ये इस चैनल को तैयार किया, उनसे ही मैंने ये चैनल स्टार्ट करवाया है। और पहली बार इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहा हूँ मैं, क्योंकि इससे पहले मैं जिन भी प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहा था, जिन भी कोचिंग्स में पढ़ा रहा था, वो मुझे परमिशन नहीं देती कि मैं इस तरीके से अपने पर्सनल प्लेटफॉर्म पे बच्चों को टीच करूँ। ये हम लोगों के लिए सही नहीं है। लेकिन केवल आपके लिए मैं ये दुस्साहस कर रहा हूँ और मैं पंगे ले रहा हूँ, मतलब अल्टीमेटली कहा जाए, जो मेरी नौकरी के लिए भी खतरा हो सकते हैं। तो ये केवल इसलिए कि आपको किसी भी तरीके से मैं कनेक्ट कर सकूँ और किसी भी तरीके से आपकी मैं उतनी केयर कर लूँ कि आपका जो कॉन्फिडेंस आज आपको समझ में नहीं आ रहा है, कम होता जा रहा है, जो आपकी कंडीशंस आज बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही है, वो किसी भी तरीके से एक स्टेज तक ना जा पाए, बिगड़ने वाली स्टेज तक ना जा पाए, उससे पहले आप संभल जाएं, अपने आप को फिर से आप खड़ा करें, फिर से तैयारी में लग जाएं। और जो मैं कह रहा हूँ सात महीने में आप ऐसा नहीं कर पाएंगे तो वो काम आप आज से स्टार्ट कर दें, अपनी पढ़ाई आज से स्टार्ट कर दें और ये मानकर चलें कि NEET 2020 is the very experimental year और हमारा एग्ज़ाम जो है वो इतना एक्सपेरिमेंटल है कि हम निकलेंगे नहीं निकलेंगे ये सच में अनसर्टेन है। लेकिन नीट 2021 जो डेफिनेटली हमारा ही होना चाहिए, एटलीस्ट उसकी प्रिपरेशन आपको आज से स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आप तो 2020 में सेलेक्ट होते हैं, बहुत अच्छी बात है, मुझे तो बहुत खुशी होगी। मैं तो यही कहूँगा सबसे कि मैंने 15-20 दिन बच्चों को लेक्चर शेयर किए और उससे उनका नीट में सिलेक्शन हो गया, ठीक है ना, मैं तो यही कहूँगा ना। लेकिन अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो उस कंडीशन में मैं ये नहीं कह सकता कि आपका सिलेक्शन हो नहीं सकता है, क्योंकि फ्रेशर्स स्टूडेंट्स के ऊपर एक और भी छोटा सा सर्वे है कि 95% फ्रेशर स्टूडेंट्स जो होते हैं वो नीट के कंपटीशन में नंबर्स बढ़ाने के लिए होते हैं, यानी कि 17 लाख लोग नीट का एग्जाम दे रहे हैं तो आप बिलीव करिए उसमें से 12 लाख लोग फ्रेशर्स हैं, 5 लाख लोग एक्चुअल ऐसे हैं जिन्होंने ड्रॉप लिया है, तैयारी की है, एक साल दो साल, कई लोग तीन साल भी ड्रॉप लेते हैं। पर 95% केवल एक भीड़ है। इस भीड़ में से आप जानते हो कि ये जो 95% स्टूडेंट्स होते हैं इनमें से आगे चलकर कई बच्चे होते हैं जो नीट की फील्ड को छोड़ देते हैं, वो कुछ और कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं। और इनमें से 40-35% बच्चे ऐसे होते हैं जो ड्रॉप लेते हैं और आगे चलकर कंपटीशन फेस करते हैं, और वही उस कैटेगरीज में आ पाते हैं जो सिलेक्ट हो पाते हैं। तो 95% फ्रेशर्स बच्चे जो ऐसे होते हैं जो नीट के एग्जाम में बैठते हैं पर उनकी कोई प्रिपरेशन नहीं होती, उनके दिमाग में ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि मुझे नीट निकालना है। 5% फ्रेशर्स ही ऐसे होते हैं जो सच में सिंसियर होते हैं, और मैं उन 5% में आपको काउंट करना चाहता हूँ, जो मैं हमेशा बोलता रहा हूँ।
तो हम नीट का एग्ज़ाम निकालें, चाहे वो अभी होने वाला हो या आने वाला हो, दोनों के लिए आपको आज सोचना होगा। 2020 नीट के लिए भी आज सोचना होगा और 2021 के लिए भी आप आज ही सोचना होगा, क्योंकि आप बिलीव करिए अगर नीट मई के महीने में हो जाता तो आज वो दिन आ गया था कि आपको अपनी कोई ऐसी कोचिंग ज्वाइन करना पड़ती ड्रॉप लेने के लिए जो आपको प्रॉपरली 10-11 महीने में सिलेबस कंप्लीट कराए और आपको नीट 2021 के लिए पूरी तरह से प्रिपेयर कर सके। आप ऐसा कर चुके होते अभी तक, बिलीव करिए। मैं हर साल देखता हूँ हजारों एडमिशन्स होते हैं, बच्चे जो हैं वो जुलाई में अपनी पढ़ाई ज़ोर पर करना स्टार्ट कर देते हैं, मतलब उनका घर जो टीचर्स होते हैं वो फ्रंट सिलेबस स्टार्ट कर देते हैं, चैप्टर्स एक दो खत्म भी हो चुके होते हैं नीट के बच्चों के, ड्रॉपर बच्चों के, लेकिन आपके साथ अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो चलिए, रोने की ज़रूरत नहीं है, इस लड़की की तरह आपको रोना नहीं है, आपको कोशिश करना है और अपने आप को फिर से एक बार खड़ा करना है। अब प्रॉब्लम क्या है, मैंने कुछ आपकी क्लास के बच्चों से बात की, ठीक है, उनसे मैंने जब बात की तो उन्होंने बोला सर कुछ भी करके ऐसा कुछ कर दीजिए कि कुछ लेक्चर्स आप अपलोड कर सकें या लाइव लेक्चर्स दे सकें। तो मैंने बोला ठीक है, आपकी क्लास को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, सभी बच्चे मेरे बहुत फेवरेट हैं, बुराई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। और मैंने ये बोला कि अगर मान लीजिए मैं एक कोई ग्रुप बना लेता हूँ, मैं एक यूट्यूब पर जो मैंने आज तक काम नहीं किया वो मैं करता हूँ कि एक यूट्यूब पर चैनल बना लेता हूँ जिस पर मैं अपने लाइव वीडियोस आपके साथ शेयर करूँगा लिंक के थ्रू, तो ऐसा नहीं है कि मेरे ऐसा सब कुछ करने से जो बच्चे होंगे वो बेनिफिटेड हो ही जाएंगे, क्योंकि एक कहावत है, एक प्रोवर्ब है जो आपने सुना होगा इंग्लिश में, you can lead a horse to water but you can't make it drink. आप घोड़े को पानी के पास तो ले जा सकते हो, ठीक है ना, लेकिन घोड़े को आप जबरदस्ती पानी नहीं पिला सकते हो। That is the major problem. ये है हमारी क्लास के साथ जिसको मैं टीच करने वाला हूं। आपको बता दूं कि आप किसी भी इंसान को, किसी भी इंसान को ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सकते हो, जैसे कि मैं आपको इस समय बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी देने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन आप फोर्स नहीं कर सकते कि आप बच्चों से ज़बरदस्ती पढ़ाई करवा लें, कि वो ज़बरदस्ती प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। मैं केवल आपको अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके दे सकता हूं, लेकिन ये सच में आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस अपॉर्चुनिटी को किस तरीके से एक बहुत ही गोल्डन चांस में कन्वर्ट कर देते हो, गोल्डन रिजल्ट में कन्वर्ट कर देते हो, और आप कैसे इस अपॉर्चुनिटी का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा पाते हो, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल रियल कंसेप्ट है। आप इस तरीके से जो कहावत है वो गलत नहीं है कि आप घोड़े को कितना भी कुछ कर लो, आप नदी के पास ले आओगे, तालाब के पास ले आओगे, ज़बरदस्ती खींच कर, ताकत लगाकर, लेकिन आप उसको उसकी इच्छा के विरुद्ध पानी नहीं पिला सकते। और ये मैं अपने लिए नहीं बोल रहा हूँ, आपके पेरेंट्स के साथ भी ये प्रॉब्लम है। वो आपको कितना भी अपॉर्चुनिटीज़ दें, कितनी भी फैसिलिटीज़ दें, वो आपका मोबाइल डेटा रिचार्ज करवाने में लगे हुए हैं कि बच्चा ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा है, पर बच्चा उसमें से ज़्यादातर डेटा जो है वो फेसबुक चलाने में खर्च कर देते हैं, गेम्स या कोई ऑनलाइन गेम्स खेलने में खर्च कर देते हैं।
अब पेरेंट्स वो नहीं कर सकते, वो आपको फैसिलिटी दे सकते हैं, वो आपको अपॉर्चुनिटीज़ दे सकते हैं, टीचर भी आपके साथ यही कर सकता है जो मैं कर रहा हूँ, लेकिन अब आप इस अपॉर्चुनिटी से कितना फ़ायदा उठा पाएंगे ये देखिए आप पर डिपेंड करता है। तो ये मानकर चलिए आपके आपको फ़ायदा उठाना है, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम मेहनत करनी है, आपको दिक्कतें आएंगी, चैलेंजेस आएंगे, क्योंकि मैंने पहले ही आपको पहली स्लाइड में ये चीज़ समझा दी कि आपके साथ सबसे ज़्यादा अनसर्टेन कंडीशन है, आपके साथ सबसे ज़्यादा चैलेंजेस हैं कॉम्पेरेटिवली टू अदर क्लास के जो students हैं या फिर जो ड्रॉपर्स बच्चे हैं ऑलरेडी एक साल का ड्रॉप ले चुके हैं, उनसे भी ज़्यादा चैलेंजेस आपके साथ हैं, क्योंकि आप इस समय वहाँ पर खड़े हुए हैं जहाँ पर आपने अभी तक ये डिसाइड नहीं किया है कि आपको आगे क्या करना है और आगे आप क्या करोगे। आप डिसाइड डेफिनेटली ये सोचकर बैठे हुए थे कि जब मैं नीट 2020 का एग्जाम दे दूंगा तब मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे आगे जाकर क्या करना है, ठीक है ना। तो आपके साथ इस समय सबसे ज़्यादा अनसर्टेन कंडीशन है और मैं आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा हूं, आपके पेरेंट्स आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन उसको कैसे यूटिलाइज करना है, आपको कैसे उसको अपने फ़ायदे में कन्वर्ट करना है, ये आपको ही करना पड़ेगा। ये हम और आपके पेरेंट्स चाह के भी कितना भी फोर्स करके आपसे नहीं करवा पाएंगे, ठीक है ना। अब हम काम की बात पर आ जाते हैं। अभी तक मैंने जितनी भी बातें आपसे की, जो भी मैंने आपको बताया है, वो सब चीज़ें केवल आपको फिर से जिंदा करने के लिए थी, जो हमारे अंदर इच्छाएं मर चुकी थीं, जो बहुत दिनों से आपने मेरी बातें नहीं सुनी थी और सुनना भी नहीं चाहते। कुछ लोग हंस रहे हैं ना, वंशिका हंस रही है, बोल रही है हाँ सर मतलब बहुत दिन हो गए आपकी बातें नहीं सुनी थी, फालतू बातें बहुत करते हो आप। तो अब हम फालतू बातें नहीं करते हैं, क्योंकि अभी तक जो बातें मैं कर रहा था वो फालतू नहीं थी, वो आपको फिर से एक बार खड़ा करने के लिए थी, वो आपको फिर से एक पुनर्जन्म देने के लिए थी कि आपको ये समझ में आ जाए कि भाई हमें करना होगा। जब तक आपको एक दो घंटे की ऐसी बातें ना करो ना एक आध महीने में, तब तक आप लोग बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं करते हो, कोई प्लान ही नहीं बनाते हो। तो मैं आपको कोई स्टडी प्लान देने वाला नहीं हूँ। पहली चीज़ तो आप ये सुन लीजिए, आपको अपना स्टडी प्लान अपने घर के एनवायरनमेंट, अपने टाइम और अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंगली खुद ही प्रिपेयर्ड करना है। मैं केवल आपको वो स्टडी प्लान बताने वाला हूं जो मैं आपका दिन में मैक्सिमम आधा घंटे लिया करूंगा। कितना? आधा घंटे, इससे ज्यादा नहीं। पर बिलीव कीजिए, आप डेली अगर आधा घंटे पूरी कंसिस्टेंसी के साथ, पूरे कंसंट्रेशन के साथ मुझे दे रहे हैं, तो वो आधा घंटे आपके लिए कम से कम दो से तीन घंटे अगर कोई भी टीचर पढ़ाता है उससे भी ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे, क्योंकि मैं अपने लाइव वीडियो लेक्चर्स में आपको पंद्रह मिनट के लेक्चर में इतनी सारी और इतनी ज़्यादा चीज़ें बता दूंगा, वो भी इतनी सिंपल ट्रिक्स के थ्रू, कि आपको वही चीज़ें समझने में जो दो दो तीन तीन घंटे का टाइम लग रहा था, आप केवल पंद्रह मिनट में समझ भी जाएंगे और आप बहुत ही अच्छे सिंपल और कह सकते हैं बेनिफिटेड नोट्स जो हैं वो प्रिपेयर्ड करके भी रख देंगे। आप पंद्रह मिनट के लेक्चर से पढ़ने के बाद आधा घंटे में आप उसके नोट्स बना लेंगे जो शॉर्ट ट्रिक्स पर बेस्ड होंगे और इजीली आपसे वो क्वेश्चंस बनने लगेंगे जो आपको अभी तक सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम दे रहे थे।
तो स्टडी प्लान में आधे घंटे का जो टाइम आपसे डेली लेने वाला हूँ उसकी बात कर रहा हूँ। आपकी ज़िंदगी में जो आप स्टडी कर रहे हैं उसके प्लान को मैं ना तो अफेक्टेड करना चाहता हूँ, हाँ मैं उसको इंप्रूव करना चाहता हूँ। उसके लिए आपको मुझसे सजेशन चाहिए, आप बिल्कुल मुझसे बात कर सकते हैं व्हाट्सएप पर या फ़ोन लगाकर, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो स्टडी प्लान मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ कि हम और दांगी सर दोनों इस प्लेटफॉर्म पर आपको टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, केवल इसलिए कि आप किसी भी तरीके से अपने टारगेट से पीछे ना हटें, आपको ऐसी कंडीशन ना देखना पड़े जिससे आपको अपने जो लक्ष्य हैं, जो मैंने आपको इतना पढ़ाया है ट्वेल्थ क्लास में, घंटों घंटों मैंने आपको एक्स्ट्रा क्लास लेके भी पढ़ाया है, कई बार संडे को भी हम लोग पढ़े हुए हैं, लाइट चली जाती थी कई बार तब भी हम लोग पढ़ते रहते थे। तो जो हमने मेहनत प्रीवियस ईयर की है, इस सेशन में की है, वो बेकार नहीं जाना चाहिए। उसको जिंदा रखने के लिए स्टडी प्लान हम और दांगी सर ने कहीं ना कहीं डिसाइड किया है। तो इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं आपको कि डेली कोशिश हमारी डेली रहेगी, लेकिन फिर भी चार से पाँच दिन आप एक हफ्ते में मान लीजिए हम आपको डेली एक से दो लेक्चर्स पर डे प्रोवाइड करेंगे, यानी वीक में चार से पाँच दिन, और डेली आपको एक से दो लेक्चर्स जो है वो लाइव प्रीमियर लॉन्च किए जाएंगे, यानी कि वो लेक्चर्स जो हैं वो लाइव प्रीमियर के तौर पर आपको दिए जाएंगे। वो एक पर्टिकुलर टाइमिंग पर ही आप ओपन करेंगे तो ही वो देखने को मिलेंगे, उससे पहले उसमें आपको अगर आप ओपन करते हैं तो आपको उसमें टाइमिंग बता दी जाएगी कि इतने घंटे बाद लाइव होने वाला है। तो आपको डेली एक से दो लेक्चर प्रोवाइड किए जाएंगे लाइव प्रीमियर लेक्चर्स, और ये प्रक्रिया जो है, प्रोसेस जो है वो वीक में चार से पाँच दिन तक चलेगी, यानी कि आपको एक दो दिन वीक में कुछ भी नहीं देंगे हम लोग। आप अपनी पढ़ाई कीजिए जैसे आप अभी तक करते आ रहे थे, अभी तक तो सब कुछ सन्नाटा चल रहा था, अब कम से कम वीक में चार से पाँच दिन कुछ तो ऐसा होगा जो हम वेट करेंगे कि आज हम ये सीखने वाले हैं। तो ये आपके लिए एक पहली चीज़ है कि बायोलॉजी लाइव लेक्चर्स आपको चार से पाँच दिन हफ्ते में मिलेंगे, और वो एक से दो लेक्चर हो सकते हैं, कई बार दो दिन में होंगे, कई बार एक भी हो सकता है, और उनका ड्यूरेशन बहुत छोटा है, इसलिए आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे लंबा अगर आप कुछ देखेंगे लाइव तो वो आज का ये सेशन देख रहे हैं जिसको मैं ORIENTATION SESSION बोल रहा हूँ। इसके बाद जो भी आप देखेंगे उसकी ड्यूरेशन पाँच से दस मिनट भी हो सकती है, दस से बीस मिनट भी हो सकती है, बीस से तीस मिनट भी हो सकती है। यानी कोशिश यही होगी कि नब्बे परसेंट तक लेक्चर्स जो होंगे उनका एवरेज ड्यूरेशन जो होगा वो दस मिनट पंद्रह मिनट ही होगा, ठीक है। लेकिन जो पंद्रह मिनट आप देखेंगे वो लेक्चर, अगर वही चीज़ मैं आपको ऑफलाइन पढ़ा रहा हूं तो जो पंद्रह मिनट में आपने देखा है, सीखा है, सुना है, और आप चाहें तो फिर से भी देख सकेंगे, ऐसी फैसिलिटी में मैं दूंगा, वो अगर आप ऑफलाइन पढ़ते हैं तो मैं वही चीज़ आपको दो घंटे में बताता। कितने घंटे में? दो।
यानी कि आप समझ सकते हैं, वही चीज़ मैं आपको घुमाते हुए, फिराते हुए, यहाँ वहाँ की बातें करते हुए, आपका मन लगा रहा है कैसे भी, डांटते हुए, क्वेश्चन पूछते हुए दो घंटे में बताता, जो मैंने वहाँ पर आपको सीधी सीधी डायरेक्टली कितनी देर में बता दी, पंद्रह मिनट में। और वो चीज़ें मोस्टली ट्रिक्स पर बेस्ड होंगी, यानी कि आपको केवल और केवल केयरफुली सुनना है, उनके बहुत ही अच्छे नोट्स बनाना है और आपको वो चीज़ अपने नोट्स बनाने के बाद रिवाइज करते रहना है और आपसे डेफिनेटली वो पंद्रह मिनट के लेक्चर में आप जो सीखेंगे वो आपके दो दो तीन तीन घंटे की पढ़ाई से ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ये मेरी गारंटी है आपके लिए, आप मुझे पर्सनली जानते हैं। दूसरी जो स्टडी प्लान में हमने एक फैसिलिटी आपको देने का सोचा है वो ये है कि बायोलॉजी के लाइव लेक्चर नोट्स, यानी कि आपके साथ अब प्रॉब्लम क्या होगी, एक तो मेरा लेक्चर स्टार्ट होगा, अब वो कितनी देर चलना है, दस से पंद्रह मिनट, कई बार मैं बोल रहा हूँ पाँच से सात मिनट का भी हो सकता है, ठीक है ना, कई बार वो तीस मिनट का भी हो सकता है, कई बार वो एक घंटे का भी हो सकता है, पर इसके चांस अभी बहुत कम है जो आगे हो सकते हैं, ठीक है ना। तो आप जब दस पंद्रह मिनट का लेक्चर देखेंगे तो उसमें आपको स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत अभी तो नहीं है। मतलब आप ऐसा नहीं है कि मैं बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक मैंने लिख रखी है नोट्स बनाते समय, या मैं समझाते हुए स्लाइड पर बहुत इंपॉर्टेंट कुछ लिख रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है आप जल्दी से उसका स्क्रीनशॉट लेने में परेशान हो। आपको केवल फोकस किस पर करना है, लेक्चर पर फोकस करना है। After the completion of lecture, जैसे ही मेरा लेक्चर कंप्लीट होगा, जितना भी आपने स्क्रीन पर देखा है, अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देखा है, वो सभी चीज़ें पीडीएफ फॉर्मेट में एचडी क्वालिटी में as a low notes, live lecture notes आपको आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे क्या कर दी जाएगी, प्रोवाइड कर दी जाएगी। आप उसको देखिए और फिर अपने नोट्स आराम से बैठकर बनाइए और उसमें और क्या-क्या नया करना है वो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। तो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है वीडियो सॉल्यूशंस ऑफ डाउट्स। ये ऐसी फैसिलिटी है जो आपको कोई भी टीचर फ्री में तो बिल्कुल नहीं दे सकता है, और अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू भी आपको अगर मिल रही है तो उसमें आपको क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं मिलेगी और वो आप पर्सनली आपके अटेंशन पर बेस्ड नहीं होगी कि आपके डाउट्स के लिए ही हो। वीडियो सॉल्यूशन ऑफ डाउट्स से हमारा मतलब यह है कि मैंने और दांगी सर ने ये डिसाइड किया है कि आपको अगर कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है, आप बायोलॉजी कर रहे हैं, बायोलॉजी की ही बात हो रही है, फिजिक्स की नहीं, अगर आप बायोलॉजी में कोई भी एनसीईआरटी बेस्ड बुक प्रैक्टिस कर रहे हैं, एनसीईआरटी बेस्ड बुक प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप एमसीक्यू या सिंगल चॉइस क्वेश्चन जो भी लगा रहे हैं या फिर कोई स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन लगा रहे हैं, आपको जो भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है वो केवल और केवल आपको किस पर बेस्ड होने चाहिए, एनसीईआरटी पर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप याद रखिए, थर्टी इयर्स प्रीवियस क्वेश्चंस की किताबों को आप पढ़ना बंद कर दीजिए। हम लोगों ने बहुत सारे थर्टी ईयर के बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी आपको डीपीपी के फॉर्मेट में करवा दिए हैं। आपको बहुत सारे ऐसे डीपीपीज और संडे क्वेश्चंस पेपर मिले हुए हैं जिनमें ज़्यादातर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है तो लास्ट फाइव ईयर्स पर आप फोकस करिए।
लास्ट फाइव इयर्स मतलब आप केवल पिछले पाँच सालों के नीट के पेपर्स को प्रैक्टिस करें, उससे ज़्यादा मत करें, छठवें साल पे भी मत जाएं, पिछले पाँच साल तक, क्योंकि लगातार नीट के फॉर्मेट में कुछ ना कुछ माइनर चेंजेस आते गए हैं और हमने देखा है कि अब एनसीईआरटी बेस्ड ही नीट का एग्जाम होता है। आप बिलीव करिए इस बात पर, आप पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन देखिए, 85% से लेकर 90% तक बायोलॉजी में जो क्वेश्चंस आते हैं बच्चों, वो एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं। वंशिका कह रही है सर की राइटिंग थोड़ी सी इंप्रूव हो गई है लॉकडाउन में, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं टैबलेट पेन पर ज़्यादा अच्छा लिख लेता हूँ, मतलब कागज़ पेन पे थोड़ा सा और अच्छा लिख लेता हूँ, पर वाइट बोर्ड पर मुझसे लिख के ज़्यादा अच्छा नहीं बनता है, ठीक है ना। तो जो कुछ लोग अभी मंद मंद मुस्कान दे रहे हैं कि भाई राइटिंग में तो इंप्रूवमेंट आ गया है सर की, वेरी गुड, तो ऐसा कुछ नहीं है, राइटिंग मैंने इंप्रूव नहीं की है, बस वो इस पर राइटिंग अच्छी आ जाती है थोड़ी बहुत, हालांकि ये भी ख़राब ही है आप लोगों के अकॉर्डिंगली तो, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि ठीक ठाक है, चलेगा। तो मैंने क्या बोला, आपको केवल एनसीईआरटी बेस्ड ही क्वेश्चंस लगाने हैं, बाकी कोई भी क्वेश्चन नहीं लगाना है, और ना उसको आपको ज़्यादा दिमाग खपाना है अपना, ना आपको उस क्वेश्चन को लेकर ज़्यादा घंटों बर्बाद करने हैं। वो क्वेश्चन एनसीईआरटी का पार्ट नहीं है, उसको फेंक दो एक तरफ, मत पढ़ो चक्कर में, ठीक है ना। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने बताया कि वीडियो सॉल्यूशन ऑफ डाउट, अगर आप एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस लगाते हैं और आपको डाउट आ जाता है, आपसे वो क्वेश्चन नहीं बन रहा है, वो किसी भी चैप्टर का हो, आपके पास अड़तीस चैप्टर्स हैं, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन लिविंग वर्ल्ड से स्टार्ट करते हैं हम लोग, तो आखिरी में इकोलॉजी के एनवायरमेंटल इश्यूज तक चले जाएं, तो टोटल आपके पास बायोलॉजी में कितने चैप्टर्स हैं, थर्टी एट चैप्टर्स हैं। आपको जो भी चैप्टर की प्रैक्टिस करना है आप केवल एनसीईआरटी बेस्ड बुक से कीजिए, मास्टर द एनसीईआरटी से, ग्रिप ऑन एनसीईआरटी से, और कोई किताब भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये काफ़ी है। और उसके बाद अगर आपको कोई डाउट आता है तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको केवल उस क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है। फोटो आपको खींचना आती है, जैसे सेल्फी खींचते हैं ना बेटा, ऐसे बैक कैमरा चालू करके फोटो खींची जाती है। ऐसे फ्रंट कैमरा चालू करके हम लोग दिन में बीस बार क्या खींचते हैं, सेल्फी खींचते हैं, सूट वूट पहन के हम लोग स्टेटस में डाल देते हैं, व्हाट्सअप की प्रोफाइल पे डाल देते हैं, है ना, बढ़िया बढ़िया फ़ोटो देखता रहता हूँ मैं आप लोगों की। तो उसी तरीके से हमें फ्रंट कैमरा चालू करके क्या करना है, बैक कैमरा चालू करके क्या करना है, एक फ़ोटो खींच लेना है किसकी, क्वेश्चन की, उसको क्रॉप क्रॉप करके बढ़िया थोड़ा तरीके से, टीचर कंफ्यूज ना हो जाए, उस तरीके से आपको केवल क्या करना है, आपका जो व्हाट्सअप ग्रुप है उस पर सेंड कर देना है। अब जैसे ही व्हाट्सअप ग्रुप पर आप वो पर्टिकुलर फोटो खींचकर सेंड कर देंगे, मैं या दांगी सर, आपके पास दो टीचर हैं, एक आशीष सर है जो शायद मेरा नाम है, और दूसरे हैं हमारे दांगी सर।
अब हम लोग क्या करेंगे, वो क्वेश्चन देख ही लेंगे, क्योंकि अभी तक हम लोग की आंखें उम्र के हिसाब से ज़्यादा अच्छी हैं। तो हम लोग आपका जो क्वेश्चन आपने फ़ोटो खींचा है वो आपने व्हाट्सएप पर डाल दिया है, वो मैं या दांगी सर में से कोई भी जो है वो देख लेगा, और जो भी देख लेगा वो जितनी जल्दी हो सकेगा, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, चार घंटे बाद, छः घंटे बाद, आठ घंटे बाद, वो कोशिश करेगा कि उस क्वेश्चन का जो भी सही सॉल्यूशन है, एक तो वो टेक्स्ट टाइप करके आपको सेंड कर दे। टेक्स्ट टाइप करने का मतलब क्या है कि वो आपको मोबाइल पे ही उसका आंसर लिख के, राइट ऑप्शन लिख के या सॉल्यूशन लिख के क्या कर देगा, टेक्स्ट मैसेज कर देगा। या फिर वो क्या करेगा, अगर वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है तो एक कागज पेन पर उसको सॉल्व करके उसकी फोटो लेकर हम लोग कहाँ डाल देंगे, व्हाट्सअप पर। और अगर मान लीजिए आपके क्वेश्चंस दस बारह हैं, मतलब हमें लग रहा है कि भाई सभी बच्चों ने क्वेश्चन पूछे हैं और लगभग दस क्वेश्चन तक हो चुके हैं, तो दस क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, फिर एक वीडियो सॉल्यूशन ही बना देंगे। मतलब हम लोग उस दस क्वेश्चंस को लेंगे, एक प्रॉपर फॉर्मेट पर उसका वीडियो सॉल्यूशन, यानी कि क्वेश्चन को बाकायदा, जैसे अभी आप मेरे लेक्चर को देख रहे हैं ऐसे वो क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा और हम उसको बाकायदा एक्सप्लेन कर रहे होंगे जैसा करना चाहिए, और उस पर दस क्वेश्चन का एक वीडियो सॉल्यूशन बनेगा और वो भी आपको लाइव कर दिया जाएगा एक पर्टिकुलर डेट पर। जैसे कि हमें लग रहा है कि दस पंद्रह क्वेश्चन इकट्ठे हो गए, हम लोगों ने एक वीडियो सॉल्यूशन लेक्चर बनाया, उसको लाइव कर दिया हम लोगों ने, और वो आप आराम से देखकर वैसे ही समझ जाएंगे जैसे आप फिजिकली हमारे बाजू में खड़े होकर हमसे डाउट पूछते कि सर बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो आपको क्या चाहिए इससे ज़्यादा? अच्छा, बार बार ये चीज़ बोल रहा हूँ कि कोई पैसा तो अभी लगने वाला है नहीं हमसे, अब आपसे कोई पैसा तो मैं ले नहीं रहा हूँ। आपको केवल क्या करना है, आपको अटेंटिव रहना है, आपको आपको इंटरेस्ट लेना है। ज़्यादातर क्या होता है, जब पैसा नहीं लगता है तो हम लोग उसको फिर अपनी हॉबी बना लेते हैं, अरे हाँ ठीक है आज मन कर रहा है देख लेते हैं, कल रहने दो। ऐसा नहीं करना। ये हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, जो मैं टाइम आपको दे रहा हूँ आप बिलीव कीजिए कि ये टाइम मैं बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं किसी दूसरी चीज़ को छोड़कर, किसी और काम को छोड़कर ये टाइम मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। और इसके पीछे मेरा कोई स्वार्थ नहीं है, कोई बेनिफिट नहीं है, बस एक ही बेनिफिट है कि आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे ना चले जाएं जहां आपका पैसा खर्च हो जाए और आपको सीखने कुछ ना मिले, या फिर आप घर में बैठे-बैठे आलसी या लेज़ी ना हो जाएं कि आप आगे जाकर कुछ करने के कंडीशन में ना रहें। कहीं ऐसा ना हो कि आप डिप्रेशन में चले जाएं, कोई गलत कदम उठा लें, जो कि मुझे नहीं लगता कि ताहिर, आकृति, महक, अनुराग, आयुषी, दीप्ति, गौरव, किरण, निकिता, निर्मल, प्रीतिका, रितिका, रितिका, गौर, सौरभ, शाहबाज, साजिया, सौम्या, वंशिका, विवेक, आप में से कोई उठाने वाला है? मुझे नहीं लगता है ना। सब लोग बिंदास हैं, पढ़ने का मत बोलो, हम बहुत खुश हैं, सीधी बात। हमें डिप्रेशन पढ़ाई की वजह से तो कभी आज तक नहीं हुआ, तो अब कैसे होगा? तो ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन आपको पढ़ाई को लेकर बहुत अटेंटिव रहना है, इसलिए मैं आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा हूँ कि आप वीडियो सॉल्यूशन ऑफ डाउट्स भी ऑब्टेन कर सकते हैं from the faculty. You can ask your queries by chatting with the faculty. आप चैटिंग करके भी कोई क्यूरीज है तो वो पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद हम लोग क्या कोशिश करेंगे कि पंद्रह दिन में, दस दिन में, जब भी हमें लगेगा यार कि बहुत दिन हो गए, तो full length NEET mock test, यानी कि कुछ पेपर्स ऑलरेडी मैंने प्रिपेयर कर रखे हैं, कुछ दांगी सर भी बनाने में लगे हुए हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि आपके कम से कम दो से तीन, बहुत ज़्यादा तो नहीं पर दो से तीन अच्छी क्वालिटी के एनसीईआरटी बेस्ड नीट के जो है वो मॉक टेस्ट आपसे कंडक्ट कराएँगे और इसके लिए आपको ईमानदार रहना है। तरीका क्या होगा, हम केवल एक पीडीएफ फॉर्मेट में आपको एक फोल्डर बनाकर एक टेस्ट पेपर सेंड कर देंगे। आपको पूरी ईमानदारी से अपनी घड़ी में टाइमर लगाकर डेढ़ घंटे में बायोलॉजी के नब्बे क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करना है। आप कोशिश करिए डेढ़ घंटे से भी कम समय में कर पाएँ और फिर उसको आपको आंसर की अपनी खुद तैयार कर लेना है। और जैसे ही मैं आपको पेपर सेंड करूँगा उसके जस्ट 24 घंटे बाद, 20 घंटे बाद एक आंसर की कोशिश रहेगी विद सॉल्यूशन जाए, लेकिन अगर नहीं हो पाते हैं सॉल्यूशंस टाइप्ड तो एटलीस्ट वो आंसर की जो है वो आपको मैं ग्रुप पर अगेन सेंड कर दूँगा। आपको अपनी जो कॉपी पर आपने आंसर टिक किए थे उसकी आंसर की जो आपने बनाई है, आप उस आंसर की से उसको मैच करके माइनस मार्किंग करके अपना रिजल्ट खुद निकाल लेंगे और निकालने के बाद आप पूरी ईमानदारी से ग्रुप पर या मुझे पर्सनल व्हाट्सअप मैसेज करके ये बताएँगे कि सर मैंने इतना नंबर स्कोर किया है, ठीक है, और मुझे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत और है तो क्या करना चाहिए, जो भी आपको लग रहा है, तो ये भी आपके लिए रहेगी। इसके लिए आपको कोई फालतू की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है कि आप पाँच हज़ार रुपये में यहाँ की वहाँ की इस कोचिंग की उस कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करें और फालतू में वहाँ के जो क्वेश्चंस होते हैं मैं आपको बता देता हूँ, किसी भी कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ जो होती है उसका एक कंसेप्ट होता है। मैं खुद ही कोचिंग्स में पढ़ा रहा हूँ तो मैं जानता हूँ क्या है कि जानबूझकर 25% क्वेश्चंस इतने ज़्यादा डिफिकल्ट और आउट ऑफ सिलेबस डाले जाते हैं कि वो केवल उन्हीं बच्चों से बनते हैं जो उस पर्टिकुलर टीचर से ही कोचिंग पढ़ा है। बाकी जो अदर बच्चे होते हैं कंट्रीज़ के वो उन 25 क्वेश्चंस को नहीं कर पाते, उल्टा उनका कॉन्फिडेंस जो है वो मोरल जो है वो डाउन हो जाता है और उन्हें लगता है कि यार वो कोचिंग बहुत अच्छी है क्योंकि वहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस दे रहे हैं तो ऐसा पढ़ाते भी होंगे कि वो क्वेश्चंस बन जाएँ। तो इसका रिलेशन नीट एग्जाम से कहीं नहीं है। जो 25% बकवास क्वेश्चंस होते हैं टेस्ट सीरीज में उनका नीट से कोई रिलेशन नहीं है। आप चाहें तो इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। मैं आपको वही मॉक टेस्ट दूँगा जो एनसीईआरटी बेस्ड होगा और नीट एग्जाम के एक्चुअल पैटर्न से रिलेटेड होगा। 90 से पंचानवे परसेंट तक वो नीट के एग्जाम पैटर्न से मैच होगा, जिससे आपको एक्चुअल अपनी सिचुएशन कि मैं कितना जानता हूँ, मेरा नॉलेज कितना अच्छा है, ये आपको अपने मार्क्स ऑब्टेन करके पता चल सके, ठीक है ना। अब रैंडम डीपीपीज, हम ये वादा नहीं कर सकते कि रोज मैं आपको वीडियो लेक्चर दूँगा तो रोज मैं आपको उस पर बेस्ड एक डेली प्रैक्टिस पेपर दूँगा, डीपीपी दूँगा, ऐसा कोई मैं आपसे वादा नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, रैंडम डीपीपी के लिए हम लोग तैयार हैं। कभी भी दो तीन दिन में, चार दिन में, पाँच दिन में, जब भी मन किया है, जब मुझे लग रहा है कि हाँ यार मेरे पास दस बीस अच्छे क्वेश्चंस का कलेक्शन आ गया है, तो मैं एक डीपीपी बना के आपको सेंड कर दूँगा। और कोशिश करूँगा कि जो डीपीपी बनाकर आपको सेंड करूँगा उसका आंसर की ना देकर वीडियो सॉल्यूशन ही बनाकर आपको एक शेड्यूल में लेक्चर लगा दूँ, तो वीडियो लेक्चर के थ्रू उसका सॉल्यूशन सहित आपको डीपीपी सॉल्व करती हुई टीचर्स के थ्रू दिखाई देगी और आपको दिक्कत नहीं होगी। तो ये सभी चीज़ें जो हैं उनमें सबसे इंपॉर्टेंट देखिए कौन सा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है।
आप कोशिश करिए कि आप क्वेश्चन सॉल्व करें, डाउट्स आ रहे हैं तो आप उसको व्हाट्सअप पर इमेज फॉर्म में सेंड करें, आपको कोशिश रहेगी कि आंसर जल्दी दे दिया जाए। अगर बहुत सारे डाउट्स आ जाते हैं हमारे पास तो उस कंडीशन में कोशिश रहेगी एक वीडियो सॉल्यूशन बना दिया जाए और दो तीन दिन के अंदर जब भी टाइम मिलता है वो आपको लाइव जो है वो सेंड कर दिया जाए, तो आप उसको एक पर्टिकुलर टाइमिंग पर सभी लोग देख सकें। जितने भी लोगों के डाउट्स हैं वो सब एक दूसरे के डाउट्स भी देख सकते हैं कि भाई इसका सॉल्यूशन क्या होगा। चलिए अब स्टडी प्लान को हम आगे की तरफ ले जाते हैं, ठीक है ना। ये सब चीज़ें तो आपने समझ ली हैं। अब हम पढ़ने क्या वाले हैं, हम लोग कल से क्या स्टार्ट करने वाले हैं। तो अभी मैंने आठ दिन का एक प्रोग्राम बनाया हुआ है, है ना, एट डेज शेड्यूल मेरे पास है जिसको मैं बता देता हूँ। हम सबसे पहले आपसे जो प्रॉमिस किया था कि मैं आपको एनिमल किंगडम पढ़ाऊंगा, तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ एनिमल किंगडम से। और एनिमल किंगडम हम डिटेल्स में पढ़कर अपना बहुत सारा टाइम इस तरीके से अपना डेटा मोबाइल का खर्च करें, इसलिए मैंने आपको अपना पूरा जो कह सकते हैं समरी फॉर्म में एनिमल किंगडम होता है उसके लेक्चर्स मैंने आपके लिए तैयार किए हैं, जो मैं आपको लाइव सेंड करूंगा। आपको लाइव देखने का मौका मिलेगा जब मैं उन लेक्चर्स को पढ़ाऊंगा। तो आपको क्या करना है कि एनिमल किंगडम में हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये सीखना है कि किस तरीके से हम तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जो हैं वो तैयार कर लें। हम चाहते हैं कि आपको तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर तैयार हो जाने चाहिए ऐसे करके। और आप किसी भी एक फाइलम का नाम लें, फॉर एग्जांपल मैंने बोला पोरीफेरा, तो आप पोरीफेरा लिखने के बाद तेरह कमेंट उस पर लिख सकें कि वो डिप्लोब्लास्टिक होता है, वो एसिलोमेट होता है, उसमें सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है, उसमें फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल एक्सटर्नल दोनों होता है, ठीक है ना। तो कोई भी क्वेश्चन, मतलब कोई भी एक फाइलम आपको दे दिया जाए तो आप उस पर जल्दी से तेरह इंपॉर्टेंट कमेंट्स लिखें, और जो आप तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर चूज करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, वो वही हैं जिनका जिक्र फाइलम के डिस्क्रिप्शन में एनसीईआरटी ने किया गया है कि सेक्स डायोसियस है या मोनोसियस है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है या एक्सटर्नल है, डेवलपमेंट डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है, ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर लेवल है, टिश्यू लेवल है, ऑर्गन लेवल है, ऑर्गन सिस्टम लेवल है, डिप्लोब्लास्टिक है या ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, स्यूडोसिलोमेट है या एसिलोमेट है, body plan tube within tube है, ब्लाइंड सैक है या सेल एग्रीगेट्स है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है या एब्सेंट है, साइड सेगमेंटेशन पाया जाता है या नहीं पाया जाता है। मेरी बात को समझ रहे होंगे आप। तो इस तरीके से आपको तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर अगर आते हैं हर फाइलम के, तो आप बिलीव करिए यहाँ पर ही हमारा जो एनिमल किंगडम है वो कितने परसेंट कवर कर लेते हैं हम लोग, कम से कम साठ परसेंट एनिमल किंगडम यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो जाता है along with basis of classification, क्योंकि एनसीईआरटी ने केवल तीन चार बेस पर क्लासिफिकेशन दिया है। हम तेरह बेस पर क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो हमें हर फाइलम के तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या हो जाएंगे याद, और उन्हीं का डिस्क्रिप्शन कहीं ना कहीं अलग अलग फाइलम में दिया है। आप देखेंगे किसी फाइलम में लिखा होगा इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रा सेलुलर दोनों डाइजेशन पाए जाते हैं, फिर किसी फाइलम में लिखा होगा आप पढ़ेंगे ये मोनोसियस होता है, किसी में लिखा होगा कि ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट रखता है। तो हम किसी एक फाइलम में तो समझ गए कि इनडायरेक्ट रखता है, पर बाकी फाइलम डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रखते हैं ये एनसीईआरटी में नहीं लिखा है। तो क्यों ना हम उन 11 कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को ही एक एक करके पढ़ें और उन एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर के अंदर 11 फाइलम का पैटर्न क्या होगा, किस पैटर्न का वो, वो पर्टिकुलर कैरेक्टर रखेंगे, ये हम सीख लें। तो हम आखिरी में जब ये कंप्लीट कर लेंगे अपनी स्टेज वन, स्टेज वन में मैं यही सिखाने वाला हूँ, तो हमें हर एक फाइलम पर आपको अगर मैं नाम लिख दूंगा तो आप उस पर कितने कमेंट लिख सकते हैं, ग्यारह तेरह कमेंट लिख सकते हैं, कम से कम तेरह कमेंट्स लिख सकते हैं। और वो तेरह कमेंट्स में से कोई एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर ही ऐसा होगा जो एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाएगा। तो stage one is very important, क्योंकि इसमें मैं आपको क्या सिखाऊंगा, तेरह characteristic features of all eleven phylum, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, ग्यारह के ग्यारह फाइलम जो हैं उनके हम तेरह तेरह कैरेक्टर्स कैसे सीखें। तो हम एक कैरेक्टर को उठाएंगे और उसको हम पढ़ेंगे और उसमें जो भी पैटर्न डिफरेंट है वो ग्यारह फाइलम के बेसिस पर कैसे अप्लाइड होते हैं ये हम सीखते हुए चलेंगे, जो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। और इस तरीके से आपको कुछ ही दिनों में ग्यारह फाइलम जो हैं वो ऐसे याद हो जाएंगे कि आप किसी भी फाइलम को रैंडमली अपनी कॉपी पर लिखकर उस पर तेरह कमेंट लिखने के लिए कैपेबल हो जाएंगे। तो स्टेज वन तो आपको समझ में आ गई, that is very important and loving stage, ठीक है ना, क्योंकि इससे हम एनिमल किंगडम को साठ, साठ परसेंट कंप्लीट कर सकते हैं। ये नया तरीका है एनिमल किंगडम को पढ़ने का। वो आप कन्वेंशनल वे में पढ़ाई करेंगे अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, बहुत भारी कंफ्यूजन होंगे, बहुत रटना होगा आपको, जो पॉसिबल नहीं है। स्टेज टू क्या होती है, अगर आपने ग्यारह फाइलम के तेरह तेरह कैरेक्टर याद कर लिए तो स्टेज टू में हम लोग हर फाइलम के एग्जाम्पल को याद रखते हैं। और इसके लिए मैं आपको कोशिश करूंगा कि मैं ट्रिक बेस्ड लेक्चर्स प्रोवाइड करूं, यानी कि किसी भी फाइलम को अगर आपको याद रखना है तो वो ट्रिक बेस्ड एग्जाम्पल होना चाहिए। जैसे कि मैं एक आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है ना। अब एनिलिडा की बात करें, किसकी बात करें, एनिलिडा। तो एनिलिडा के लिए मैं बोल रहा हूं कि हीरो फेरे के टाइम नहीं था, तो हीरो फेरे के टाइम नहीं था, हीरो मतलब हीरोडिनारिया, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीच कहते हैं, ब्लड सकिंग लीच, है ना। फेरे मतलब फेरेटेमा, जिसको हम अर्थवॉर्म कहते हैं, और नहीं मतलब नेरिस। तो हीरो फेरे के टाइम नहीं था, तो हीरो हीरोडिनारिया, फेरे के टाइम फेरेटेमा, नहीं से नेरिस। तो हीरो फेरे के टाइम क्यों नहीं था, अभी मैं शॉर्टली समझा रहा हूं, क्योंकि हीरो शेर नहीं चूहा था। तो अब एक नॉन एनसीईआरटी एग्जाम्पल भी आपको याद रखना है, सी माउस, जो किसका एग्जाम्पल है, एनिलिड्स का। तो इस तरीके से आपको 10-10 मिनट के वीडियोस देखने हैं और उसमें आपको पूरे कठिन कठिन एग्जाम्पल्स जो हैं वो बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। जैसे मैंने आपको अभी एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया, जब इसको राइटिंग फॉर्म में मैं आपको समझाऊंगा इमेजेस बनाकर, तो आपके दिमाग में वो स्टोरी पूरी बैठ जाएगी। तो सेकंड स्टेज में हम लोग एनिमल किंगडम में क्या पढ़ते हैं, एग्जाम्पल। अब थर्ड स्टेज जो होती है उसके बारे में देख लेते हैं। देखिए थर्ड स्टेज में क्या है। थर्ड स्टेज में हमें क्या करना होता है कि अब जो हमने कंप्लीट कर लिया उसके अलावा अगर किसी फाइलम में कोई स्पेशल फीचर लिखा है एनसीईआरटी में तो उसके आप सेपरेट पॉइंट वाइज नोट्स बना लीजिए। जैसे आप पोरीफेरा पढ़ेंगे तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो बाकी फाइलम पर अप्लाइड नहीं होता, जैसे कि आप बोलेंगे इनमें कैनाल सिस्टम होता है, इनमें वाटर कैनाल सिस्टम होता है ना, ascon type, sycon type, leucon type. तो ये अब आपको यहाँ पर स्पेशल फीचर हो गया। आप देखेंगे कि प्लेटी हेलमिंथस को पढ़ते समय हमें मालूम चलेगा इनके पास एक स्पेसिफिक सेल होती है जिनको फ्लैम सेल्स कहते हैं, जो बाकी कहीं नाम सुनने को नहीं मिलेगा। कहीं पर आपको देखने को मिलेगा एक्सक्रीटरी ऑर्गन नेफ्रीडिया होता है, कहीं पर देखने को मिलेगा कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है वो माल्फिगियन ट्यूब्यूल्स होती है, कहीं पर आपको मोलस्क पढ़ेंगे तो मालूम चलेगा इनके पास मेंटल कैविटी में फेदर लाइक गिल्स होते हैं, ठीक है ना। आप इकाइनोडर्मेटा पढ़ेंगे तो वहां पर आपको कुछ स्पेसिफिक चीज़ें मालूम चलेंगी कि भाई इनमें ही होता है और बाकी किसी एनिमल्स में देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसे कुछ स्पेशल कमेंट्स होते हैं हर फाइलम पर, एक दो एक दो होते हैं जो उनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं, जो उस फाइलम को रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल के मैं अगर बोल रहा हूं कि सीलेंट्रेट्स को निडारिया भी कहा जाता है, तो भाई नाम ही इसलिए रखा गया क्योंकि इनके पास एक ऐसा दुनिया में कैरेक्टर है जो दुनिया में और किसी ऑर्गेनिज्म के पास है ही नहीं। तो सीलेंट्रेट्स को निडारिया कहा जाता है क्योंकि इनके पास निडोब्लास्ट सेल्स होती है ना। तो ये इनका क्या हो गया, स्पेशल फीचर्स हो गया। तो ऐसे आपको हर फाइलम के एक एक दो दो स्पेशल फीचर्स की एक लिस्ट बना लेना है। आप अगर स्टेज वन, स्टेज टू और स्टेज थ्री में एनिमल किंगडम को कंप्लीट कर लेते हैं तो आप बिलीव करिए कि ये चैप्टर आपको बायोलॉजी के अड़तीस चैप्टर के कंपैरिजन में सबसे छोटा, सबसे आसान, सबसे सरल और सबसे ज़्यादा फेवरेट लगना स्टार्ट हो जाएगा, जो आज तक आपको नहीं लगा, because it is the one of the very difficult chapter. और कई टीचर्स तो जो है वो इस चैप्टर को आखिरी में पढ़ाते हैं और सोचते हैं कि वो छोड़ भी दें तो अच्छा होगा, ठीक है ना। तो मैं आपको ये सबसे पहले पढ़ा रहा हूँ, मतलब अपने पैर पे कुल्हाड़ी क्यों मार रहा हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये आपका वीक पॉइंट है और ये प्लेटफॉर्म केवल आपके लिए है, अपनी पब्लिसिटी के लिए नहीं है। अगले, अब मेरी पब्लिसिटी के लिए होता तो जिस यूट्यूब चैनल पर आप मुझे देख रहे हैं उस पर अभी तक सब्सक्राइबर जो है वो पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार या एक मिलियन हो गए होते, अगर मैं स्टार्टिंग से ये काम कर रहा होता। तो आपको क्या करना है, आपको मुझे सब्सक्राइबर नहीं चाहिए, लेकिन जितने लोग मेरे जो लेक्चर्स देख रहे हैं वो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि कम से कम आगे चलकर अगर मैं कोई भी नया वीडियोस बायोलॉजी के रिगार्डिंग बना रहा हूं और आपको इन्फॉर्म नहीं भी कर पाता हूं तो भी आपको वो वीडियो देखने का मौका मिले। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब इस पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल कर लीजिए कि आप मुझसे हमेशा यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जुड़े रहें। अगर आगे चलकर कभी मुझे कोई लेक्चर डालने का मौका मिलता है यूट्यूब पर, कोई बहुत इंटरेस्टिंग लेक्चर बना रहा हूं मैं, तो एटलीस्ट वो आप देख सकें, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और लाइक आपको इसलिए करना होगा क्योंकि मैं फीस तो ले नहीं रहा हूं, इसलिए मेरा लेक्चर आपको लाइक हमेशा करना है, ठीक है ना। मैं इतनी देर से बोल रहा हूं, पानी भी नहीं पी रहा हूं, ठीक है ना, और लगातार लगाऊं, यहाँ पर मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है कि सर आपको पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि आपकी सैलरी कट जाएगी, नहीं तो ऐसा कोई प्रेशर नहीं है। फिर भी मैं मेहनत कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि आपको फ़ायदा मिल सके। तो आपकी तरफ से मुझे रिवर्ट में लाइक्स अगर मिलेंगे तो मुझे थोड़ा सा, मेरा भी कॉन्फिडेंस, मैं भी इंसान हूँ जहाँ तक आप लोग जानते हैं, तो मेरा भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जो है ना वो बढ़ेगा, और मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो कोशिश करूँगा मैं और अच्छा कुछ आगे आपके लिए कर पाऊँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, लाइक्स करते जाइए। लाइक्स से मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे कोई लाइक करे या ना करे, मैं अपने आप को लाइक करता हूँ। आप लोग मुझे लाइक करेंगे तो मुझे विश्वास हो जाएगा कि चलो आप कुछ रिवर्ट में मुझे, मेरे को पॉजिटिव दे रहे हैं, ठीक है ना। इस पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ। तो एनिमल किंगडम को हमें तीन स्टेजेस में पढ़ना है। पहली स्टेज में हम क्या देखेंगे, तेरह तेरह characteristic feature for each phylum. फिर सेकंड स्टेज में क्या देखेंगे हम, एग्जाम्पल। थर्ड स्टेज में क्या देखेंगे, स्पेशल फीचर। स्पेशल फीचर आपको खुद कवर करना है, उसके लिए मैं कोई लेक्चर नहीं दूंगा आपको। आपके स्पेशल फीचर के लिए एक फाइलम खोलना है, उसमें जो भी आपको लगता है ऐसा पॉइंट लिखा हुआ है जो अभी तक के लेक्चर में कहीं से कवर नहीं हो रहा, तो उसको आप स्पेशल फीचर मान लीजिए और अपनी नोटबुक पर ऐड कर लीजिए। अब हम देखते हैं हमारा लेक्चर प्लान क्या होगा। तो देखो ये हमारा लेक्चर प्लान है, आठ दिन के लिए मैंने तैयार किया है। आठ दिन में हम लोग पार्ट वन कंप्लीट कर लेंगे, यानी स्टेज वन। पार्ट वन मतलब स्टेज वन जो अभी अभी मैंने बताई। तो सबसे पहले हम स्टेज वन पर वर्किंग कर रहे हैं। स्टेज वन में वन डे, डे वन, मतलब आज आप मेरा जो लेक्चर देख रहे हैं, this is the orientation session. आज के बाद कल से ही, मतलब कल से ही आपका शेड्यूल स्टार्ट हो रहा है और कल से ही आपको मैं लाइव अपने लेक्चर की टेलीकास्ट लिंक जो है वो प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दूंगा। आपको अपना टाइमिंग को लेकर कंफ्यूजन नहीं पालना है। जैसे मोस्ट ऑफ द students ने व्हाट्सएप पर जो रिस्पॉन्स दिया उसके अकॉर्डिंगली मुझे ये जानकारी हो गई है कि आप बारह बजे सोकर उठते हैं, आप बारह बजे दोपहर में सोकर उठ जाते हैं। मतलब मुझे तो यही समझ में आया जिन लोगों ने बोला sir afternoon, sir afternoon, sir after twelve, sir बारह के बाद, कुछ लोगों ने लिखा बारह के बाद, तो मुझे लगा वो बच्चा मुझसे ये पूछ रहा सर ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, तो मैंने बोला भाई ग्रुप इसलिए तो बनाया गया, ट्वेल्थ के बाद आपको पढ़ाई करना है, मेडिकल में जाना है। तो चलो ओवरऑल मैं सब समझ गया हूँ। बारह बजे तक आप आराम से होश में आ जाते हैं क्योंकि आप रात में लेट नाइट तक पढ़ाई करते हैं या जो भी पढ़ाई करने का नाटक करते हैं, उसके बाद आप सुबह काफ़ी लेट उठते हैं और बारह बजे तक आप होश में आ जाते हैं। खूब सारा खाना ठूसने के बाद आप सोचते हैं कि आप कुछ ऐसा मिल जाए देखने के लिए जिससे थोड़ा एक दो घंटे पढ़ाई वाला टाइम पास हो जाए। तो आपके लिए बिल्कुल बारह बजे के बाद ही मैंने लेक्चर प्लान किया है, भले ही मैं अफेक्टेड हो जाऊं पर आपको अफेक्टेड नहीं होने दूंगा। हमारा लेक्चर डेली जो होगा वो एक से दो के बीच में ही होंगे। मैंने क्या बोला, एक घंटे का तो होना भी नहीं है, पर हमारा जो शेड्यूल होगा आपको मोबाइल पकड़कर कितनी देर बैठे रहना है, एक से दो के बीच में, दोपहर में, हिंदी में लिख रहा हूं दोपहर, ठीक है ना। तो डेली आपको दोपहर में एक से दो के बीच में अपना मोबाइल अपने पास रखना है। आपके पास अगर अच्छा मोबाइल नहीं है, आपके पापा के पास है और वो घर पर अगर हैं तो आप उनसे उनका मोबाइल ले सकते हैं। और आपको चैनल को सब्सक्राइब आज ही कर देना है, अभी देखते देखते ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई, इतनी ही मेरी बात मान लो, ताकि मुझे कम से कम ये लगे कि अगर मैं अब अगर आगे चलकर कभी भी आपसे कोई वीडियो शेयर करना चाहता हूं तो वो कम से कम आप तक पहुंच पाए, ठीक है ना। तो एक से दो के बीच में ही हमें लेक्चर प्लान करने हैं। तो हम डेली क्या करेंगे, एक बजे, जैसे मैंने डे वन में दो लेक्चर प्लान किए हैं, general characteristic of animal kingdom and eleven phylum of animal kingdom. ये पहला लेक्चर जो पहले दिन हमारे दो लेक्चर हैं, that is very basic, बेसिक मतलब आपको ये बताने के लिए है कि एनिमल्स क्या होते हैं और 11 फाइलम के नाम याद रखना आपको ज़रूरी है, क्योंकि जब तक 11 फाइलम के नाम एक सही सीक्वेंस में आपको याद नहीं रहेंगे तब तक आप कैरेक्टरिस्टिक फीचर पढ़ने के बाद भी कुछ नहीं सीख पाएंगे। तो जैसे कि पहला लेक्चर मैंने ड्यूरेशन तक डिसाइड कर रखी है कि मैं 10 से 12 मिनट का ही दूंगा एंड उसी दिन दूसरा लेक्चर 5 से 10 मिनट का होगा। तो ये दोनों लेक्चर की एक पर्टिकुलर टाइमिंग आपको मैसेज कर दी जाएगी, एक टाइम टेबल आपको मैसेज कर दूंगा मैं, और आप समझ जाएंगे कि अगर 1 बजे से स्टार्ट होता है तो 1 बजे से स्टार्ट होने पर एक बज के पंद्रह मिनट पर क्या हो जाएगा, हमारा पहला लेक्चर खत्म। और दूसरा लेक्चर मैं रख दूंगा 1:30 से, तो वो जाकर एक बज के चालीस या पैंतीस मिनट तक क्या हो जाएगा, खत्म, अगर वो 10 मिनट का है या 5 मिनट का है। तो इस तरीके से आपने टोटल मुझे टाइम कितना दिया, केवल देखा जाए तो डेली 20 से 25 मिनट, कभी-कभी 30 मिनट भी हो सकते हैं, लेकिन उससे आपको कितना फायदा होगा ये आपको बाद में मालूम चलने वाला है। आपको ऐसा नहीं है कि एक घंटे बस मुझे आपने टाइम दिया, आपने मेरे लेक्चर्स को पूरी कंसिस्टेंसी से मन लगाकर फोकस करके देख लिया, आपका काम दिन भर का खत्म हो गया। आपको अभी भी एक इंपॉर्टेंट काम करना है और वो इंपॉर्टेंट काम ये होगा कि आपको अब जो भी मैंने पढ़ाया है उसके हम आपको लेक्चर नोट्स भी सेंड कर देंगे व्हाट्सएप पर। आपको वो लेक्चर नोट्स देखने के बाद अपने नोट्स प्रिपेयर करने हैं और बिल्कुल मेहनत करके प्रिपेयर करने हैं। ये नहीं कि स्क्रीनशॉट ले लिया या सर का फोल्डर आ गया तो बस वो हमारे नोट्स हो गए, वो तो आपकी हेल्प करने के लिए, उससे आपको अपने नोट्स बनाने हैं, यानी आप अपने कॉपी के 25-50 पेज या एटलीस्ट कम से कम 50 पेज जो है वो अलग कर दीजिए एनिमल किंगडम के लिए। इसमें आप जो कुछ भी लिखेंगे, जो कुछ भी सीख कर आप उसमें अपने नोट्स प्रिपेयर करेंगे, वही आपके नीट एग्जाम में 2 से 3 क्वेश्चन सॉल्व करने में काम आने वाले हैं। तो नीट में 2 से 3 question from the animal kingdom से आएंगे और उसके लिए आपको अपने 30-40 पेज के दूर दूर लिखते हुए, ऐसा नहीं 40 पेज पूरे भरे हुए हैं, कहीं दूर दूर लिखते हुए आपको अपने प्रॉपर नोट्स प्रिपेयर करना है अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू लेक्चर्स, जैसा कि मैं आपको लेक्चर्स दे रहा हूं उसी सीक्वेंस में, उसी तरीके से, ठीक है ना, जो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। सेकेंड डे हम 2 लेक्चर्स लेने वाले हैं आपके, वो होगा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। यानी हमने पहला कैरेक्टरिस्टिक फीचर ले लिया ये, दूसरा कैरेक्टरिस्टिक फीचर ले लिया ये, तो सेकेंड डे से आपके एक्चुअली जो है वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे सी वन यानी characteristic feature 1, level of organisation या ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो मैं आपको बता दूंगा 11 में से 11 फाइलम जो हैं उनमें ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। जैसे पोरीफेरा में सेलुलर लेवल होता है, सिलेंट्रेटा में टिश्यू होता है, टीनोफोरा में टिश्यू होता है, प्लेटीहेलमिन्थस में ऑर्गन लेवल होता है, ठीक है ना, एस्केलमिन्थस से लेकर कॉर्डेटा तक ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो ऐसे मैंने 11 फाइलम का लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको बता दिया, एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर, और ये मैं ट्रिक के थ्रू या बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाऊंगा। ऐसी मैंने ले ली बॉडी सिमेट्री, दूसरा लेक्चर किस पर रख दिया, बॉडी सिमेट्री। पहले तो ये समझा दूंगा बॉडी सिमेट्री क्या होती है भाई, बाइलेटरल क्या है, एसिमेट्रिक एनिमल क्या है, रेडियल सिमेट्री क्या है। फिर बता दूंगा 11 में से कौन सा फाइलम रेडियल है, कौन सा बाइलेटरल है, कौन सा एसिमेट्रिक है। कंसेप्ट समझ रहे हैं? तो ऐसे एक एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर को जब आप पढ़ेंगे तो आप एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर के डिफरेंट जो पैटर्न होते होंगे वो 11 फाइलम में से कौन सा फाइलम कैसा रखता है ये आप सीखते हुए चले जाएंगे। यानी कि एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर कंप्लीट करने का मतलब हुआ कि 11 के 11 फाइलम पर आप एक एक कमेंट लिखने के लिए कैपेबल हो गए।
दूसरा पढ़ लिया तो दो दो कमेंट लिखने के लिए कैपेबल हो गए। तीसरा पढ़ लिया, चौथा पढ़ लिया तो आप तीन और चार कमेंट लिखने के लिए कैपेबल हो गए। धीरे चल के थोड़े थोड़े से पंद्रह से बीस मिनट के लेक्चर्स भी हो सकते हैं, आपको उसमें कोई टेंशन नहीं लेना है। वो मैं टाइम आपका एक से दो के बीच में ही मैनेज करूँगा, इसके ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। ऐसे करके तीन दिन बाद चौथे दिन का मैंने ये लिया कैरेक्टरिस्टिक फीचर। पांचवें दिन पांचवें दिन भी दो आपके लेक्चर्स रहेंगे, दस बारह दस बारह मिनट के। छठवें दिन भी दस बारह दस बारह मिनट के आपके दो लेक्चर्स रहेंगे। तो नंबर ऑफ जर्म लेयर्स हो, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान पैटर्न ऑफ रिप्रोडक्टिव सिस्टम किस फाइलम में कैसा है, कौन एसेक्सुअल रिप्रोड्यूस करता है, कौन सेक्सुअली मतलब टोटल कॉम्पैरेटिव स्टडी आप जब देखेंगे, बहुत सारी ट्रिक्स बताऊंगा, बहुत सिंप्लीफाइड फॉर्म में मैं रिप्रेजेंट करूंगा आपको। इस तरीके से आठवें दिन तक, यानी कि सातवां दिन और आठवां दिन, आठवें दिन तक आपको तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो है वो कंप्लीट करा दूंगा along with introduction and name of the eleven phylum of animal kingdom. आप देखेंगे टोटल 150 मिनट में आठ दिन में आपसे लूंगा। लिटरली जो वीडियोस मेरे होंगे उनका टोटल ड्यूरेशन जो आठ दिन में आप देखेंगे वो 150 मिनट ही होगा, अगर मैं एवरेज कैलकुलेट करूं, अप्रॉक्सीमेट 150 मिनट। और आप देख सकते हैं 150 मिनट तक, यानी कि अगर मैं ऑफलाइन पढ़ाता आपको तो 150 मिनट तो मुझे लगता है मैं एक दिन में पढ़ा देता, पर एक दिन में मैं आपको केवल एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर ही पढ़ाता। देखो ऑनलाइन और ऑफलाइन में कितना बड़ा अंतर है। ऑफलाइन में आपसे कोई फालतू बात नहीं करने वाला, पॉइंट टू पॉइंट बात की, खत्म कर दिया। तो आप देखेंगे 150 मिनट में आपने क्या सीख लिया, तेरह तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पढ़ लिए और हर फाइलम पर आप तेरह कमेंट आप लिख सकते हैं, वो भी बड़े इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के ऊपर बेस्ड, ठीक है ना। तो देखो भाई, ये मेरा पालतू डायनासोर है और ये मुझे काट भी दिया है जब मैंने अचानक इसको क्लिक किया, तो ये डरने की ज़रूरत नहीं है। अब ये तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर अगर तुमने प्रॉपरली मेरे लेक्चर्स को देखकर नोट्स के साथ तैयार नहीं किए तो यही डायनासोर के मुंह में हम तुम्हें पकड़ के डाल देंगे, सीधी सी बात यह है। इस डायनासोर को रखने का रीज़न क्या है कि अगर तुमने ये तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर मुझसे पढ़ने के बाद नोट्स बनाकर अपनी कॉपी पर नहीं उतारे, जो मैं आपसे बाद में व्हाट्सएप पर इमेज मांगूंगा आपके नोट्स की, रैंडमली किसी भी बच्चे से बोल दूंगा इस कैरेक्टरिस्टिक फीचर के नोट्स मुझे दो मिनट के अंदर सेंड करो, तो नहीं किए तो इस डायनासोर के मुंह के अंदर मैं तुम्हें पटक दूंगा, क्योंकि ये टोटल आपके लिए ही प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है, ये आपके लिए ही मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, तो मुझे इसका रिवर्ट केवल क्या चाहिए कि आप मेहनत करेंगे। अब how do you write perfect study notes of animal kingdom. देखो भाई, आपके नोट्स अगर बहुत परफेक्ट होंगे तो आपको आज भी, कल भी और आने वाले समय में भी कभी एनिमल किंगडम को रिवाइज करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो फॉर एग्जांपल देखिए, जब भी मैं आपको कोई भी एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर पढ़ाऊंगा तो इस तरीके से एक स्लाइड आपको दिख रही होगी आपके मोबाइल स्क्रीन पर। देखो ये दिख रही है ना, जो ये जैसे मैं ये दिखा रहा हूं, इस तरीके से आपको आपके मोबाइल पर ये एक स्लाइड दिखेगी जिस पर मैं पढ़ाऊंगा, लिखूंगा भी। आपको ऐसी की ऐसी ही इमेजेस जो हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट पर नोट्स के फॉर्म में मिल जाएंगी। आपको क्या करना है, सबसे पहले सुनना है। जब मैं पढ़ा रहा हूं तब आपको बिल्कुल कुछ नहीं लिखना है, आपको कुछ भी स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, आपको केवल ध्यान से लेक्चर को सुनना है। सुनने के बाद आपको जब लेक्चर नोट्स मिल जाएंगे तो उसको देख के जो मैंने पढ़ाया है आप उसको अपने हिसाब से मेरे नोट्स का यूज़ करते हुए अपने हिसाब से अपनी कॉपी पर राइट कर लीजिए। और राइट करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे मैंने एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर पढ़ा दिया, फॉर एग्जांपल कौन सा वाला, मैंने जर्म लेयर आपको पढ़ा दिया है ना, pattern of germ layer in embryo development या number of germ layer during the embryonic development. तो आप क्या लिखेंगे, मेरे नोट्स कंप्लीट बनाने के बाद, मेरे नोट्स को देखकर अपने नोट्स कंप्लीट बनाने के बाद आप एक पेज लेंगे और उसमें लिखेंगे जर्म लेयर्स, और फिर ग्यारह फाइलम के क्या लिख लेंगे नाम, इसी सीक्वेंस में जो मैं आपको पहले लेक्चर में सिखा दूंगा। और फिर आप लिखेंगे कि स्पॉन्जेस या पोरीफेरा में जर्म लेयर्स कैसी होती है, तो आपने लिख दिया मान लो डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है ना। इनमें कैसी होती है तो आपने लिख दिया डिप्लोब्लास्टिक। फिर टीनोफोरा में कैसी होती है तो मान लीजिए आपने लिख दिया डिप्लोब्लास्टिक। फिर भाई प्लेटी हेलमिन्थस में कैसी होती है तो आपने लिख दिया ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो इस तरीके से आप ये सीख ही जाएंगे कि ग्यारह फाइलम में से किस फाइलम में जर्म लेयर एक है या दो है, उस बेसिस पर वो दो है या तीन है, इस बेसिस पर वो डिप्लोब्लास्ट है, ट्रिप्लोब्लास्ट। तो उस तरीके से आप फाइनली एक कैरेक्टर कंप्लीट करने के बाद ग्यारह फाइलम के नाम लिखकर उनके सामने उस कैरेक्टरिस्टिक फीचर के बारे में डिस्क्राइब करके अपने नोट्स जो हैं वो उस एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर के बेसिस पर कंप्लीट कर दोगे और आगे बढ़ जाओगे, ठीक है ना। जो भी हेल्प चाहिए मुझसे आप बात कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। और जब आप पूरे तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर पढ़ लोगे, जब तेरह के तेरह पूरे कैरेक्टरिस्टिक फीचर पढ़ लोगे, देखिए ये लिस्ट है जो आपको लेक्चर्स मैंने प्रिपेयर किए हैं, बनाने बनाए हुए हैं आपको दिखाने के लिए। तो ये इस तरीके से तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं। और जब आप ये तेरह सीख लेंगे तो फिर आप फाइलम पर कैसे स्टडी करेंगे, आपने लिखा नाम पोरीफेरा। अब पोरीफेरा पर तेरह कमेंट आपके सामने, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बेसिस पर सेलुलर, बॉडी की सिमेट्री के बेसिस पर most of the asymmetric, some of the radial symmetric, इस तरीके से। पैटर्न ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम तो आपने लिख दिया यहां पर, इनमें केवल इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है। तो ये सब आपको सिखा दूंगा मैं, अभी तो मैं आपको बताता जा रहा हूं। पैटर्न ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम तो आपने लिख दिया एब्सेंट होता है। ऐसे करके आप एक फाइलम पर आप क्या लिख सकते हैं, तेरह कमेंट। पहले आपको एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को तेरह फाइलम के लिए डिस्क्राइब करना है। जब तेरह के तेरह आप कंप्लीट कर लेंगे तो ईच फाइलम का नाम लिखकर आपको इन तेरह कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की एक लिस्ट तैयार करना है, और ऐसे करके आप ग्यारह फाइलम के नोट्स तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम आ जाएंगे अपनी स्टेज नंबर टू पर, जिसमें मैं आपको एग्जाम्पल सिखाऊंगा ट्रिक्स के थ्रू, और उसके बाद कुछ स्पेशल फीचर्स जो आपको खुद अपने एनसीईआरटी में छांट छांट करके ये पॉइंट इसमें मिस हो गया, सर ने इसके बारे में नहीं बताया, उसको स्पेशल फीचर्स बनाकर आप नोट कर लीजिए। लो आपका एनिमल किंगडम जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो बच्चों प्लीज़, ये जो मैंने इतना सारा समय आज आपके साथ स्पेंड किया है इस ORIENTATION SESSION में, जो मेरे साथी माननीय दांगी सर इतना सारा काम करने में लगे हुए हैं, केवल इसलिए कि वो भी आपके लिए कुछ अच्छा तैयार कर रहे हैं कि आपको प्रोवाइड कर सकें। तो हम लोगों की मेहनत पर प्लीज़ पानी मत फेरना। इस ग्रुप से हमेशा जुड़े रहिए जब तक आपका नीट में सिलेक्शन नहीं होता है। भले ही एक महीने दो महीने बाद एक्टिविटीज़ कम हो जाएं, हम बिजी हो जाएं, दांगी सर बिजी हो जाएं, फिर भी इस ग्रुप से आप लेफ्ट उसी दिन करना जिस दिन आपका एमबीबीएस में सिलेक्शन हो जाए, उससे पहले मत करना। तो ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हम इस इनिशिएटिव को जो मैंने स्टार्ट किया है इसको हम प्रोग्रेस करने वाले हैं, आगे बढ़ाने वाले हैं, और इसमें आपका योगदान सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्लेटफॉर्म केवल आपके लिए है। तो thank you very much, all the best. And जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं, किरण, नितिका, निर्मल, प्रीतिका, रितिका अहरवार, रितिका गौर, सौरभ द्विवेदी, सहवाज, साजिया, सौम्या, वंशिका, विवेक, है ना, ताहिर, आकृति, महक, अनुराग, आयुषी, दीप्ति, गौरव, किरण राज, आप सभी से मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप भले ही मेरे स्टूडेंट रहे हों या आप कहीं से इस ग्रुप में आ गए हैं, मुझे नहीं मालूम, जो भी हैं, आप बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत कीजिए। इस ग्रुप का आप पार्ट हैं, वी आर द फैमिली, और हम लोग कोशिश करेंगे इस तरीके से आपको, जैसे ये ORIENTATION SESSION आपको एचडी क्वालिटी में प्रोवाइड किया है, ऐसे ही लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करें और ज़्यादा से ज़्यादा आपके करियर में हम लोग कंट्रीब्यूट कर सकें। Thank you very much and अपना ख्याल रखिए, घर से बाहर मत घूमिए, कोरोना बहुत परेशान करने वाली चीज़ है। आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, आपको मालूम है कि वायरल डिसीज़ कितनी तेज़ी से स्प्रेड होती हैं, फिर ये बीमारी तो आप देख ही रहे हैं, इसके इम्पैक्ट मैंने आपको बताया कितने ज़्यादा घातक हैं। तो हर चीज़ का हमें बहुत ध्यान रखते हुए, अपने माइंड को एकदम सेटल करते हुए, एकदम बैलेंस बनाते हुए अपने करियर को, अपने एमबीबीएस का जो टारगेट है उसको अचीव करना, और उस जर्नी में मैं और दांगी सर आपके साथ हमेशा हैं। इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा आपसे कोई प्रॉफिट की आशा नहीं है, ना आपसे कोई स्वार्थ है, बस एक ही चीज़ है, जैसे आपके माँ-बाप आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, उनसे थोड़ी सी कम मेहनत हम लोग भी आपके साथ करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप हम हमारे और आपके पेरेंट्स के जो भी प्रयास हैं उनकी वजह से अपने फ्यूचर को, एक अच्छे फ्यूचर को तैयार कर सकें, आगे बढ़ सकें। इसी आशा के साथ मैं इस लेक्चर को, ORIENTATION SESSION को यहीं पर ख़त्म करता हूं। आप सभी को बहुत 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 ज़्यादा थैंक यू, धन्यवाद। और आगे आप मेरे लेक्चर सही शेड्यूल पर, सही टाइम पर देखते रहिए। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, आपके पास ग्रुप है, आप ग्रुप में कोई हेजिटेशन मत कीजिए। मैं देखता हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो बिल्कुल कोई भी चीज़ पूछने में घबराते हैं, उनको शर्माते हैं, उनको लगता है कि अगर मैंने ये डाउट डाल दिया तो बाकी लोग हंसेंगे। तो बिलीव करिए, ये पूरे के पूरे बच्चे, फिर से नाम लूँ क्या मैं, ये पूरे के पूरे बच्चे मेरी नज़रों में, मैं जानता हूं कि कोई भी बहुत होशियार नहीं है, आप सब लोग एवरेज स्टूडेंट्स हैं, पर हमें एवरेज स्टूडेंट्स को ही पढ़ाने में मज़ा आता है, क्योंकि उनको अगर आप टॉपर बनाते हैं तो आपकी मेहनत जो है उसका कोई फ़ायदा निकलता है। तो आप पढ़ाई कीजिए, यहाँ पर कोई किसी से ये मत सोचे कि भाई वो क्या सोचेगा, ये क्या सोचेगा। आप फालतू की आपस में बातचीत कभी ग्रुप पर मत करिए, उसके लिए आप अपनी पर्सनल चैटिंग यूज़ कर सकते हो।
केवल इस पर आप डाउट्स डालिए या मुझसे कोई बात आपको डिस्कस करना है वो डाल सकते हैं। आपको इंपॉर्टेंट मैटर है, कोई आपको पर्टिकुलर डाउट है या कोई भी आपको किसी भी टाइप से अगर कोई भी नीट से रिलेटेड डिस्कशन करना है, आपको कंफ्यूजन हो रहा है, आपको डिप्रेशन आ रहा है, जो भी दिक्कत है आप वो मुझसे शेयर कर सकते हैं। Thank you very much once again, thank you.